चलो बच्चों तो स्टार्ट करते हैं crash course सीरीज का अगला चैप्टर redox रिएक्शन। बहुत सिंपल सा चैप्टर है, छोटा सा चैप्टर है, लेकिन अगर क्वेश्चन आया तो छोड़ना नहीं है इससे, ठीक है। बढ़िया तरीके से पढ़ते रहो और शुरू करते हैं अपना अगला चैप्टर redox रिएक्शन, ठीक है। कॉन्सेप्ट ऑफ ऑक्सीडेशन नंबर पहला टॉपिक है। इसमें होता क्या है, ऑक्सीडेशन नंबर को हम ऐसे डिफाइन करते हैं कि रियल, रियल और इमेजिनरी, रियल और imaginary charge present, present on an atom is called oxidation number. Real मतलब जो चमकता हुआ चार्ज दिखेगा, इमेजिनरी का मतलब आपको मन की आंखों से देखना पड़ेगा। जैसे अगर मैं आपके सामने लिखता हूं H plus, बताओ कितना चार्ज प्रेजेंट है, प्लस वन, तो ऑक्सीडेशन नंबर क्या बोल देंगे इसकी, प्लस वन। अगर ऐसा लिखा है मान लो O two minus, तो बताओ कितना चार्ज प्रेजेंट है, माइनस टू, तो ऑक्सीडेशन नंबर माइनस टू। ये आपको चमकता हुआ दिख रहा है सामने से, लेकिन कई बार क्या है दिखता नहीं है, मन की आंखों से देखना पड़ता है। मन की आंखें ये कहती हैं कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस पता होना चाहिए। जैसे हाइड्रोजन और क्लोरीन में मुझे बताना है, ठीक है, एच सी एल बॉन्ड बना हुआ है, बताओ किसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, क्लोरीन की ज्यादा है कि हाइड्रोजन की कम है? दोनों बातें सही हैं। तो क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो हम क्या करते हैं, बॉन्ड जब भी बना होता है तो बॉन्ड को ब्रेक करते हैं, जितने बॉन्ड तोड़ रहे हैं उतने ही प्लस माइनस देते हैं। जैसे यहां पर मैं एक बॉन्ड तोड़ रहा हूं, क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो माइनस वन और हाइड्रोजन की कम है तो क्या आएगा, प्लस वन। इस तरीके से चेक करना है आपको, ठीक है। जैसे एक और देख लो, जैसे वाटर लिखा है, एच टू ओ में अगर मैं बात करूं तो दो बॉन्ड बने हुए हैं, तो बॉन्ड ब्रेक कर लो, यहां बॉन्ड ब्रेक करोगे तो प्लस वन माइनस वन आएगा, इधर बॉन्ड ब्रेक करोगे तो इस पर प्लस वन और इस पर माइनस वन, तो ओवरऑल ऑक्सीजन की माइनस टू हो जाएगी, हाइड्रोजन की प्लस वन और प्लस वन। समझ गए बात को? इस तरीके से हम चेक करते हैं ऑक्सीडेशन नंबर। अब इसके क्या है, कुछ रूल्स होते हैं, पहले से आपको कुछ ऑक्सीडेशन नंबर याद होनी चाहिए, तब जाके हम किसी कंपाउंड में किसी पर्टिकुलर एलिमेंट का एवरेज ऑक्सीडेशन नंबर निकालते हैं। कैसे, रूल्स क्या कहते हैं, पहला रूल ये है कि oxidation number of, oxidation number of hydrogen is plus one, but, but in metal hydrides, metal hydrides it is minus one. Metal hydride में क्या होता है, माइनस वन होता है। जैसे मेटल हाइड्राइड क्या दिख सकते हैं आपको, एल्कली मेटल के दिख सकते हैं, ठीक है, तो इसमें माइनस वन इधर प्लस वन होता है। और अल्कलाइन अर्थ मेटल के दिख सकते हैं एम एच टू, इधर माइनस वन और इधर प्लस टू होता है, ठीक है। इसी तरीके से रूल्स होते हैं, फटाफट से लिखते जाओ। सेकंड नंबर पे oxidation number of oxygen is usually, usually minus two, ठीक है, लेकिन कुछ कंपाउंड में अलग-अलग भी होती है। जैसे अगर मैं बात करूं minus one in बट लगा लो यहाँ, but minus one in peroxides. Peroxides क्या होते हैं, O2 के ऊपर टू नेगेटिव, तो इसमें क्या होता है, ओ ओ नेगेटिव नेगेटिव ऐसा होता है, तो ऑक्सीजन पे माइनस वन आती है। Minus one by two in super oxides, in super oxides, ठीक है, O2 के ऊपर सिंगल नेगेटिव माइनस वन, ठीक है, तो पर oxygen minus one by two हो जाएगी। Minus one by three in ozonide, ozonide में माइनस वन बाई थ्री, जैसे के ओ थ्री में अगर मैं बात करूं, ठीक, तो यहां पर हम कैसे निकालते हैं, पोटेशियम की प्लस वन होती है और ऑक्सीजन की निकालना है तो थ्री एक्स मान लो उसको एक्स है ना, इज इक्वल टू जीरो, तो एक्स क्या आ गया माइनस वन बाई थ्री। ये तरीका होता है निकालने का, आगे अपन सीखेंगे। अभी मैं सीधे सीधे लिख देता हूं कि माइनस वन बाई थ्री क्या है, ओजोनाइड में ऑक्सीजन की माइनस वन बाई थ्री है, ठीक है। Plus one in O two F two, यहां भी वैसे ही करते हैं, two x plus two into fluorine की माइनस वन होती है कंपाउंड्स में, है ना, इज इक्वल टू जीरो, तो प्लस वन आ जाएगी। Plus two in, plus two in O F two, ठीक है, और plus one by two in O two A S F six. O two A S F six में क्या होता है, ओ टू पे प्लस होता है, ए एस एफ सिक्स पे माइनस होता है, तो ओ टू प्लस को अलग कर लो, two x is equal to one, x is equal to plus half, इस तरीके से हम निकालते हैं, ठीक है। तो ये सब चीजें अपन आगे सीख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, बस एक बार देख लो क्या क्या ऑक्सीडेशन नंबर होती हैं, हाइड्रोजन की क्या, ऑक्सीजन की क्या, नोट करो, फिर अपन नाइट्रोजन हेलोजन की भी लिखेंगे। अगला पॉइंट देखना, थर्ड नंबर पे है oxidation number of halogens except fluorine, except fluorine, fluorine की अभी अलग से लिख लेंगे अपन, ठीक है, is usually minus one to plus seven, halogens की माइनस वन से प्लस सेवन तक होती है, ठीक है। जैसे अगर मैं बात करूं आपसे फ्लोरीन की सिर्फ, तो फ्लोरीन की होती है minus one in all compounds, in all compounds, fluorine की फिक्स रहती है, लेकिन बाकी हेलोजन की क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन की माइनस वन से प्लस सात तक वेरी करती है, आगे हम निकाल के भी देखेंगे, ठीक है। H C L O, H C L O three, K I O three, इस टाइप के बहुत सारे कंपाउंड आपके सामने आएंगे। Point number four, point number four क्या है, एल्कली मेटल, एल्कली मेटल इसकी होती है plus one always, plus one always, और alkaline earth metal, alkaline earth metals, ठीक है, अल्कलाइन अर्थ मेटल्स की होती है प्लस टू ऑलवेज। अगला पॉइंट, पॉइंट नंबर फाइव, ध्यान से देखते जाओ, छोटे छोटे से रूल्स हैं। Oxidation number of nitrogen family की अगर बात करूं, है ना, is usually Minus three to plus five, ठीक है, इसमें भी अपन देखेंगे H N O three, H N O two, N O, N two, उन सब में अलग अलग आती है, वो आप निकाल भी सकते हो, ठीक है। Point number six, oxidation number of element, oxidation number of element in elemental state, in elemental state, इसका मतलब क्या हुआ कि जिस फॉर्म में एग्जिस्ट करता है उसको हम एलिमेंटल स्टेट लिख रहे हैं यहां पे, ठीक है, is always zero, is always zero. जैसे अगर मैं बात करूं आपसे O two, P four, S eight, N two, X two, E T C, इस टाइप का, ठीक है, जो अपनी स्टेट में एग्जिस्ट करता है, जैसे फॉस्फोरस पी फोर करता है, sulphur S eight, oxygen O two, nitrogen N two, halogen X two, तो इन सब में क्या होती है, इनकी ऑक्सीडेशन नंबर जीरो होती है, ठीक है। Point number seven, oxidation, uh, sum of oxidation number, the sum of, the sum of oxidation number of all the elements, of all the elements, elements in a compound, in a compound is always zero, always zero. जैसे आपके सामने लिखा एच एन ओ थ्री, तो हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन सबका ऑक्सीडेशन नंबर का सम जीरो होगा, ठीक है। Point number eight, the sum of, the sum of oxidation number of all the elements, all the elements in an ion is always equal to, always equal to charge on that ion, charge on that ion. जैसे NO3 minus, तो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन की जो ऑक्सीडेशन नंबर का सम आएगा वो माइनस वन के बराबर आएगा। जैसे NH4 plus, तो नाइट्रोजन हाइड्रोजन की ऑक्सीडेशन नंबर का सम आएगा प्लस वन के बराबर, ऐसा होता है, ठीक है। Point number nine, oxidation number in covalent bond. अगर कोवेलेंट बॉन्ड बन रहा है तो ऑक्सीडेशन नंबर कैसे निकलती है, ध्यान से देखना। अगर दो एलिमेंट हैं, जैसे एक एलिमेंट है ए, दूसरा एलिमेंट है, दोनों सेम एलिमेंट का बीच का बॉन्ड है तो ऑक्सीडेशन नंबर जीरो जीरो होगी, ठीक है, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस नहीं है। लेकिन अगर ऐसा आ गया ए बॉन्ड बी या ए डबल बॉन्ड बी या ए ट्रिपल बॉन्ड बी, इस तरीके से, तो अब आ गया आपके पास इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस ए और बी में से। मैं ऐसा बोल देता हूं कि electronegativity of A is less than B, मतलब जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होगी तो जब बॉन्ड ब्रेक करोगे उस पर क्या आएगा प्लस वन और इस पे माइनस वन, दो बॉन्ड ब्रेक करोगे प्लस टू माइनस टू, और तीन बॉन्ड ब्रेक करोगे प्लस थ्री और माइनस थ्री। तो कभी कोवेलेंट बॉन्ड में चेक करना हो तो हम इस तरीके से निकालते हैं। यहां तो सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का है तो बॉन्ड ब्रेक नहीं हो रहा है तो ऑक्सीडेशन नंबर जीरो जीरो होगी। समझ गए बात? चलो आगे बढ़ते हैं। पॉइंट नंबर टेन देखो जरा, oxidation number in coordinate bond, अगर कोऑर्डिनेट बॉन्ड में ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है तो एक्चुअल में आपको जो कंपाउंड दिखते हैं वो ऐसे दिखते हैं कि हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव से लो इलेक्ट्रोनेगेटिव की तरफ कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन रहा है, ठीक है, हाई से लो की तरफ। तो मैं ऐसा लिख रहा हूं electronegativity of A is less than B. तो इसमें कैसे करना है आपको, एक एग्जांपल होता है इसका एच एन सी, ऐसा है। तो हम क्या करते हैं, इस बॉन्ड को डिस्कार्ड कर देते हैं। आप इस बॉन्ड को डिस्कार्ड कर दो तो क्या करो, बॉन्ड ब्रेक करो, यहां प्लस वन, यहां माइनस वन, और ये कोवेलेंट दो ब्रेक होंगे तो यहां माइनस टू और यहां क्या आएगा प्लस टू। तो ओवरऑल क्या होगी, इसकी तो प्लस वन है, इसकी माइनस थ्री और इसकी क्या हो जाएगी प्लस टू। या एक तरीका और है ऐसा, आप कोऑर्डिनेट को कोवेलेंट से रिप्लेस कर लो। कैसे, एरो के हेड पे नेगेटिव, टेल पर पॉजिटिव, और कोऑर्डिनेट क्या बन जाएगा कोवेलेंट, ऐसा भी बन सकता है ये। तो इससे भी निकालोगे तब भी सेम आंसर आएगा। तो बॉन्ड ब्रेक करो प्लस वन, यहां माइनस वन, इधर बॉन्ड ब्रेक करो माइनस थ्री, इधर प्लस थ्री, तो ओवरऑल इधर क्या हो जाएगा प्लस टू, और ओवरऑल इधर क्या हो जाएगा माइनस थ्री और इधर प्लस वन। तो आप ऐसे भी कर सकते हो, ऐसे भी कर सकते हो। तो ये केस ध्यान रखना, हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव से लो इलेक्ट्रोनेगेटिव में कोऑर्डिनेट बॉन्ड में दिक्कत आती है। बाकी लो से हाई वाला तो यूजुअली ऑक्सी एसिड में होता है, तो उसको हम डबल बॉन्ड ओ से रिप्लेस करके सॉल्व कर लेते हैं, हो जाता है वो। समझ गए? तो बेसिक से रूल थे, अब इनको हम अप्लाई कर लेते हैं, ठीक है। ये सिंपल से रूल थे इसलिए मैंने फटाफट कवर करा दिए, बहुत सारे लोगों को पहले से भी याद रहते हैं। अब फटाफट से क्वेश्चन देख लो आप, एवरेज ऑक्सीडेशन नंबर के पहले देखेंगे, फिर इंडिविजुअल के स्ट्रक्चर बेस्ड क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं, अब कुछ क्वेश्चन देख लो एवरेज ऑक्सीडेशन नंबर के। मैंने ये 12 क्वेश्चन लिए हैं और सभी टाइप के मिक्स क्वेश्चन है इसमें, हर एक टाइप मैंने कवर किया है यहां पर, तो बहुत आराम से इतने देख लोगे तो काम हो जाएगा आपका, ठीक है। ध्यान से देखो जरा, KClO3 में Cl का निकालना है मुझे, तो बताओ पोटेशियम का कितना होता है 1, और Cl का X मान लो, देखो जिसका निकालना है उसको X मान लेते हैं, ठीक है। और ऑक्सीजन का क्या होता है माइनस टू, तो plus three into minus two, और ओवरऑल क्या है, ये कंपाउंड है मतलब जीरो। भाई ओवरऑल चार्ज जीरो होता है ना, मैंने बताया था रूल्स में लिखा था, sum of oxidation number of each atom जो होगा वो कंपाउंड में जीरो होगा और आयन में उस चार्ज के बराबर होगा, आयन पर जो भी होगा। तो यहां से एक्स निकाल लो, कितना आ रहा है प्लस फाइव आ जाएगा, ठीक है। अगला देखो जरा, F E point nine four O, तो इसको एक्स मान लिया तो point nine four x minus two is equal to zero, तो एक्स क्या आ गया two by point nine four, मतलब दो सौ बाय नाइनटी फोर। इस तरीके से सॉल्व कर सकते हो। अगला देखना, इसको एक्स मान लो तो फोर एक्स माइनस बारह लिख दूं मैं, ऑक्सीजन पे माइनस टू होता है, छह का double, is equal to charge on the ion, तो four x is equal to कितना हो गया दस, तो एक्स आ गया ढाई, टू पॉइंट फाइव, ठीक है। एवरेज है ना, इसलिए फ्रैक्शन में आ सकता है एवरेज। अगला देखो जरा, इसको इसका वन होता है तो ये टू लगा है तो टू प्लस इसका एक्स मान लो टू एक्स और three into minus two minus six, तो एक्स यहां से कितना आ गया आपका चार बाय दो, दो आ जाएगा, ठीक है। अगला देखो जरा फाइव, क्योंकि हाइड्रोजन का प्लस वन होता है, मेटल हाइड्राइड में माइनस वन होता है, लेकिन नॉन मेटल के साथ बॉन्डिंग है तो प्लस वन होगा, तो फाइव प्लस एक्स माइनस बारह इज इक्वल टू जीरो।
सही ना, फाइव प्लस एक्स माइनस बारह इज इक्वल टू जीरो, तो एक्स कितना आ गया यहां पर सात, ठीक है, plus seven. H N three में देखो इसको वन और इसको एक्स, तो three x is equal to zero, x is equal to minus one by three, ऐसे निकाल सकते हो, बहुत आसान है। अब देखो जरा ध्यान से, ये कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के ऑक्सीडेशन नंबर है, कैसे निकलते हैं। ये जो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में मेटल के साथ बाकी चीज होती है, ये लीगेंड होते हैं, ठीक है, ये लीगेंड होते हैं, और लीगेंड का पूरा का पूरा चार्ज याद करो पूरे मॉलिक्यूल का। तो सीओ क्या है, न्यूट्रल होता है, तो इसको एक्स मान लो, प्लस फोर इंटू जीरो और ओवरऑल चार्ज तो जीरो है, तो एक्स क्या आ गया जीरो। इस तरीके से निकालना, पूरा कंपाउंड का ही चार्ज पुट कर दो, एलिमेंट का मत रखो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में। ये x plus four into zero plus H two O भी न्यूट्रल है जीरो, सी एल पे माइनस वन और एसओ फोर पे minus two is equal to zero. SO four two negative होता है ना, तो एक्स यहां से क्या आ गया प्लस थ्री। अब यहां ध्यान देना, इट्रियम जो होता है वो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में एग्जिस्ट करता है, ठीक है, तो इट्रियम प्लस थ्री में है तो इसका थ्री प्लस बेरियम क्या होता है, अल्कलाइन अर्थ मेटल, तो दो, तो दो इंटू दो चार, और इसको एक्स मान लो तो थ्री एक्स और माइनस माइनस दो इंटू सात चौदह हो गया इज इक्वल टू जीरो। तो यहां से थ्री एक्स कितना आ गया, चार और तीन सात, और चौदह में से सात माइनस कर दो सात बचेगा, तो एक्स क्या आ गया सेवन बाय थ्री। ऐसे निकाल लेना। अगला देखो जरा, अब ध्यान से देखना जरा, यहां सल्फर का निकालना है। अब मुझे नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का इंडिविजुअल तो पता ही नहीं है, लेकिन मुझे ये तो पता है ना कि ये कैसा दिख रहा है। ये एच टू एस ओ फोर जैसा दिख रहा है ना, बस हाइड्रोजन प्लस की जगह एन टू एच फाइव, ये जो है ना ये प्लस आ गया, हाइड्रोजन एच प्लस की जगह N two H five plus आ गया, वही है बाकी एस ओ फोर। इसका मतलब इस पूरे का चार्ज प्लस वन है, तो ये दो लगे हैं तो ये दो हो जाएगा, plus x minus eight is equal to zero, तो एक्स क्या आ गया यहां से प्लस सिक्स। समझ गया बात को? एच टू एस ओ फोर जैसा दिख रहा है वो तो N two H five plus होगा ऊपर। अगर आपको N two H five plus में नाइट्रोजन की निकालनी है तो two x plus five is equal to plus one, ऐसे निकाल सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब ऐसा देखो, कभी-कभी आपसे दो अलग-अलग ऑक्सीडेशन नंबर भी निकल सकती है एक ही कंपाउंड में एक ही एलिमेंट की, जैसे N H four N O three. अब आपको ये पता होना चाहिए एन एच फोर प्लस और एन ओ थ्री माइनस के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, तो आप इसको दो क्वेश्चन में स्प्लिट कर लो, इसका अलग कर लो, इसका अलग कर लो। तो इसका क्या आएगा x plus four is equal to one, तो एक्स क्या आ गया माइनस थ्री, और इसका क्या आएगा x minus six is equal to minus one, तो एक्स क्या आ गया यहां पर प्लस फाइव, इस तरीके से। अगला देखो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड जैसा है, एक्स मान लो प्लस साइनाइड, सी एन के ऊपर माइनस वन चार्ज होता है तो सिक्स इंटू माइनस वन हो जाएगा ये, और ओवरऑल चार्ज माइनस फोर, तो एक्स के आ गया यहां से प्लस टू। तो इस तरीके से एवरेज ऑक्सीडेशन नंबर निकलती हैं। मैंने हर टाइप के आपको कंपाउंड कवर करा दिए, नॉन स्टोइकियोमेट्री भी ले लिया, मिक्स भी ले लिया, लेंथेनॉइड एक्टिनॉइड वाला भी ले लिया और कोऑर्डिनेशन भी ले लिया है, ठीक है। तो इतने ही क्वेश्चन अगर आप आराम से देख लोगे तो क्वेश्चन आपसे बन जाएगा। बहुत ईजी होता है ये चैप्टर, बहुत आसान क्वेश्चन भी एग्जाम में आएगा, फटाफट देख के आप लगा दोगे। ये हम पढ़ क्यों रहे हैं ये सारी चीजें, जो छोटे छोटे चैप्टर हैं, जो पता ही है कि इससे क्वेश्चन आना ही है, इसका मतलब उसको तुरंत खत्म करो, बहुत ज्यादा डिले मत करो, फटाफट से पढ़ लो और पक्का कर लो कि हाँ इसका क्वेश्चन आया तो मैं कर लूंगा, ठीक है। चलो नोट करो इसको, फिर आगे बढ़ते हैं।
तो जैसा कि हमने एवरेज ऑक्सीडेशन नंबर निकालना सीख लिया, अब इंडिविजुअल ऑक्सीडेशन नंबर भी देख लो। इसमें क्या है, कुछ स्ट्रक्चर आपको पता होने चाहिए। अब स्ट्रक्चर तो बहुत सारे होते हैं, तो जितने मैं बताऊंगा उतने करके जाना, काम हो जाएगा, ठीक है। तो calculation of individual oxidation number में पहला कंपाउंड है C R O five. C R O five जो होता है, K two C R two seven की रिएक्शन एच टू ओ टू के साथ एसिडिक मीडियम में होती तो सी आर ओ फाइव बनता है। तो सी आर ओ फाइव का स्ट्रक्चर कैसे होता है, ध्यान से देखो, बटरफ्लाई स्ट्रक्चर होता है, C R double bond O O O O O, ऐसा होता है, ठीक है। तो ये बटरफ्लाई स्ट्रक्चर होता है, ये इसका मुंह हो गया और ये इसके पंख हो गए, ठीक है। तो बटरफ्लाई स्ट्रक्चर बोलते हैं। अब इसको कैसे करेंगे, कोवेलेंट बॉन्ड की ब्रेकिंग मैंने बताई थी कैसे करना आपको। देखो ये दोनों बॉन्ड टूटेंगे, ये टूटेगा, ये टूटेगा, ये भी टूटेगा और ये भी टूटेगा, मतलब ऑक्सीजन के साथ जो बॉन्ड जुड़ा हुआ है सी आर का वो सारे टूटेंगे। तो यहां दो बॉन्ड टूट रहे हैं तो यहां माइनस टू और इधर क्या आएगा प्लस टू, यहां माइनस वन और प्लस वन, यहां माइनस वन और प्लस वन, यहां माइनस वन प्लस वन, यहां माइनस वन प्लस वन। तो सी आर पर कितना टोटल चार्ज हो गया, तो ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ सी आर ये हो गई क्या plus six. Oxidation number of oxygen भी बता दो, ये हो जाएगी माइनस वन। क्यों, ये वाला बॉन्ड टूटेगा नहीं, सिर्फ ये वाले माइनस वन माइनस वन वाले दिखेंगे। अब इसमें एक क्वेश्चन और पूछते हैं कि परोक्सी बॉन्ड या परोक्सी लिंकेज बताओ। तो परोक्सी बॉन्ड या परोक्सी लिंकेज क्या होती है, ऑक्सीजन ऑक्सीजन सिंगल बॉन्डेड जुड़े हों और दोनों पे माइनस वन चार्ज हो, तो इसको बोलते हैं परोक्सी लिंकेज या परोक्सी बॉन्ड। तो यहां एक ये पैटर्न दिख रहा है, एक ये पैटर्न, तो कितने परोक्सी बॉन्ड हो गए, परोक्सी लिंकेज दो हो गई। इस तरीके से चेक करते जाना फटाफट से। दूसरा देख लो, सेकंड है B R three O eight. B R three O eight में ऑक्सीडेशन नंबर निकालनी है हमको हर एक एटम की। कैसे, पहले इसका स्ट्रक्चर बनाना सीख लो। बी आर बिहार बिहार, तीन बिहार बना दो, टर्मिनल पे डबल बॉन्ड ओ लगा दो, इधर और इधर, छह हो गए, अब दो बचे, बीच में दो लगा दो, इस तरीके से। मोस्ट ऑफ द स्ट्रक्चर क्या होता है, सिमेट्रिकल बनते हैं, ठीक है। आगे बढ़ो, बॉन्ड ब्रेक करो, ये दो ब्रेक होंगे, ये दो ब्रेक होंगे, ये दो ब्रेक होंगे, माइनस टू प्लस टू, यहां माइनस टू प्लस टू, ये माइनस टू और प्लस टू, ये ब्रेक होंगे दो, ये ब्रेक होंगे, minus two plus two, minus two plus two, और ये इसी जैसा पैटर्न है तो ये टोटल ब्रेक होंगे छह, यहां सभी जगह माइनस टू और प्लस टू, इधर प्लस टू और इधर से प्लस टू, ठीक है। तो oxidation number of B R, B R की कितनी हो जाएगी, plus four and plus six, and oxidation number of oxygen ये होगी माइनस टू। कोई परोक्सी लिंकेज है क्या, पीएल लिख रहा हूं, परोक्सी बॉन्ड या परोक्सी लिंकेज है क्या, पैटर्न ऐसा दिख रहा है क्या आपको, नहीं दिख रहा तो जीरो, ऐसे चेक करना है। तीसरा देखो, थर्ड नंबर पर है कैरोज एसिड।
कैरोज एसिड। कैरोज एसिड होता है peroxomonosulphuric acid, H two S O five, peroxomonosulphuric acid. कैसा होता है? एच टू एस ओ फोर आप बनाना जानते हो, बस उसमें एक और लगा देंगे। कैसे देखना, एच टू एस ओ फोर ऐसा होता था, इसमें यहां पर एक ओ और लगा दो ऐसा, तो ये हो गया क्या, कैरोज एसिड। बॉन्ड ब्रेक कर लो, ये सारे के सारे टूटेंगे यहां से, दो ये, एक ये, दो ये और एक ये। तो यहां प्लस टू, यहां से प्लस टू, प्लस वन और प्लस वन, यहां माइनस वन, इधर माइनस वन, इधर माइनस टू, इधर माइनस टू। ये बॉन्ड नहीं टूटेगा लेकिन ये टूटेगा, प्लस वन माइनस वन, ये बॉन्ड टूटेगा प्लस वन और माइनस वन। तो ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ सल्फर क्या आएगी, plus six. Oxidation number of oxygen क्या आएगी, minus one and minus two, और परोक्सी लिंकेजेस कितने आएंगे, वन। यहां पर दिख रहा है ये, ठीक है। अगला देखो फोर्थ नंबर पे K three C R O eight, ये कैसा होता है, C R O okay O okay O okay O O, ठीक है, ऐसा होता है ये। तो आप ब्रेक कर लो जरा, तो ये सारे ब्रेक होंगे, ये पांचों बॉन्ड ब्रेक होंगे यहां से, तो सी आर का प्लस वन हर एक बॉन्ड से आएगा, ठीक है, और यहां क्या आएगा, minus one minus one minus one minus one minus one, ये सारे ब्रेक नहीं होंगे। लेकिन यहां आयनिक बॉन्ड है के प्लस और ओ माइनस में, तो ये नेगेटिव तो वैसे भी रहेगा ही, ठीक। तो oxidation number of C R कितना आएगा, plus five. Oxidation number of oxygen कितना आएगा, minus one. Oxidation number of potassium कितना आएगा, plus one. And peroxy linkages कितने आएंगे, तीन इधर हैं और एक इधर भी तो है, चार, ठीक है, परोक्सी लिंकेजेस चार होंगे इसमें। समझ गए बात को, फटाफट से नोट करो, फिर और स्ट्रक्चर बनाता हूं मैं। अगला कंपाउंड देखना जरा फिफ्थ नंबर पे, अगला है सी थ्री ओ टू, इसको बोलते हैं कार्बन सब ऑक्साइड। कार्बन सब ऑक्साइड कैसा होता है इसका स्ट्रक्चर, बहुत ही सीधा कंपाउंड है ये, O double bond C double C double C double O, ऐसा। बॉन्ड ब्रेक कर लो जरा, कौन कौन से होंगे, इधर वाले दोनों होंगे और इधर वाले दोनों होंगे, बाकी नहीं होंगे क्योंकि सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के हैं। तो minus two plus two, minus two plus two, electronegative difference है, और बीच वाला जीरो। तो ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ कार्बन ये क्या है, zero and plus two. Oxidation number of oxygen ये क्या है, माइनस टू। परोक्सी लिंकेजेस कितने हैं, जीरो। कोई भी पैटर्न आपको ओ सिंगल ओ वाला नहीं दिख रहा है ना। अगला देखना जरा सिक्स्थ नंबर पे, N A two S two O three, sodium thiosulphate, ठीक है। हाइपो में क्या होता है, डॉट पांच वाटर लगा दो तो उसको हाइपो बोलने लगते हैं ना। तो N A two S two O three का स्ट्रक्चर कैसे बनाओगे, एच टू SO4 में से एक ऑक्सीजन को सल्फर बना दो। कौन सा वाला? डबल बॉन्ड वाला। जैसे H2SO4 आप जानते हो ये होता है, ठीक है। तो स्ट्रक्चर याद करना भी बता देता हूं कैसे करोगे। ये H2SO4 था, यहां के H हटा के क्या लगा दो, Na लगा दो, तो ये Na2SO4 का हो गया, सही है, इस तरीके से। और ये O हटा के क्या लगा दो, S लगा दो, ऐसा दिखेगा। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट कंपाउंड है, ध्यान से देखना जरा। पहली बार में ऑक्सीडेशन नंबर में लोग गलती करते हैं, क्या गलती करते हैं ध्यान से देखो। ये बॉन्ड ब्रेक होगा, यहां माइनस वन, इधर प्लस वन, ये दो ब्रेक होंगे माइनस टू प्लस टू, ये ब्रेक होगा माइनस वन प्लस वन। कई लोग ये ब्रेक नहीं करते, बोलते हैं सर ये तो सेम शकल के दिख रहे हैं, यहां भी सेम शकल है, यहां भी सेम शकल है, मतलब ये सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के, लेकिन ऐसा नहीं है। ये वाला जो हाइट, ये वाला जो सल्फर है ये sp3 hybridised है, क्यों? एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, चार सिग्मा, जबकि ये वाले सल्फर पे दो लोन पेयर होंगे और एक सिग्मा, मतलब ये क्या हो गया, sp2 हो गया। और हमें ये तो पता है कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी sp2 की ज्यादा होती है किससे, sp3 से, मतलब ये वाला sulphur is more electronegative than बीच वाला सल्फर। इसका मतलब ये दोनों बॉन्ड ब्रेक होंगे और ये माइनस टू जाएगा और ये प्लस टू जाएगा, ध्यान रखना। ये यहां मैंने ऐसा क्यों नहीं किया, क्योंकि ये कार्बन पे दो सिग्मा थे sp और ये कार्बन पे दो सिग्मा थे sp, तो नहीं किया। मतलब आपको सिर्फ एक ही कंपाउंड ध्यान रखना, बाकी सब में अगर सेम एटम दिख जाते तो मत तोड़ो, सीधा सीधा ऐसे ध्यान रखो। कितने याद रखोगे, एक ही तो है बस, तो ये एक तो याद रख ही सकते हो ना। तो चलो ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ सल्फर बता दो। सल्फर का ऑक्सीडेशन नंबर होगा minus two and plus six, total count कर लो। ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ ऑक्सीजन क्या होगा, माइनस टू ओनली। अब ये मत बोलना सर माइनस वन, ये भी तो देखो, इसको क्यों छोड़ रहे हो। Oxidation number of sodium N कितना आएगा, प्लस वन। पेरोक्सी लिंकेजेस कितनी आएंगी, जीरो, कोई पैटर्न नहीं दिख रहा, O single bond O negative negative वाला। अगला देखो सेवेंथ नंबर पे मार्शल्स एसिड का नाम सुना है, H two S two O eight, ये होता है मार्शल्स एसिड, ठीक है। तो मार्शल्स एसिड में क्या होता है, S S double bond O double bond O O H, बीच में दो ओ लगते हैं, ठीक है, double bond O double bond O O और एच, ऐसा होता है मार्शल्स एसिड, ठीक है। कभी अगर यहां पर एच हटा के वो लगा दें N H four whole twice S two O eight, तब भी इसी टाइप का बनेगा, बस एच की जगह एन एच फोर आ जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना। चलो आगे बढ़ते, बॉन्ड ब्रेक करो। <clears throat> ये दो टूटेंगे, ये टूटेगा, ये दो और ये, तो क्या क्या आएगा, minus one plus one, minus two plus two, यहां से माइनस वन और प्लस वन, यहां से माइनस टू और प्लस टू, ये बॉन्ड टूटेगा, यहां प्लस वन, यहां माइनस वन, ये बीच वाला मत तोड़ देना, बाकी सिमिलर पैटर्न रिपीट कर दो, ये टूटेंगे सारे, ठीक है। तो मैं यहां माइनस वन, इधर डायरेक्ट प्लस सिक्स लिख दूं, यहां minus two, minus one, minus two, और यहां से ये भी टूटेगा तो प्लस वन और माइनस वन, ठीक है। तो ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ सल्फर ये क्या आएगा, plus six only. Oxidation number of oxygen ये क्या आएगा, minus one and minus two, बीच वाले माइनस वन है और ये इधर वाले क्या है, माइनस टू है। ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ हाइड्रोजन क्या आएगा, प्लस वन। पेरोक्सी लिंकेजेस कितनी आएंगी बता दो जरा, एक बीच में दिख रही है, ठीक है। अगला है एट्थ नंबर पे Na two S four O six, sodium tetrathionate है ये, ठीक है, थायोनिक एसिड की सीरीज है। सोडियम टेट्राथायोनेट का स्ट्रक्चर कैसे बनाना है ये तो लिखा है, अरे यही तो है, बताएँ कैसे। एच हटा के Na लगा दो और बीच वाले दोनों ओ को सल्फर बना दो, बन गया। देखो तो S double bond O double bond O, बीच वाले दोनों सल्फर को क्या, ऑक्सीजन को क्या बना दो, सल्फर बना दो, मार्शल एसिड जैसी स्ट्रक्चर है, और टर्मिनल पे क्या लगा दो, एच हटा के Na, बन गया। लो ये हो गया मार्शल एसिड का, sorry N A two S four O six का मार्शल एसिड जैसा ही है, ठीक। चलो तोड़ लो जरा, ये बॉन्ड तोड़ोगे माइनस वन प्लस वन, ये दोनों टूटेंगे, ये भी टूटेगा, ये भी टूटेगा, ये भी टूटेगा, बताओ जरा। अच्छा ये वाला नहीं टूटेगा, ये क्यों तोड़ रहे हो, गलत हो जाएगा, ये नहीं टूटेगा, क्यों, ये सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाला है। कैसे, इस सल्फर के पास दो लोन पेयर हैं, दो सिग्मा एसपी थ्री, और इस सल्फर के पास चार सिग्मा एसपी थ्री, तो ये मत तोड़ देना, ठीक है। तो यहां माइनस टू आएगा, इधर प्लस टू आएगा और इधर प्लस टू आएगा, इस पे माइनस टू, ये जीरो जीरो आएंगे और बाकी पैटर्न रिपीट, तो ये टूटेंगे बस, ये, ये वाला मत तोड़ देना, minus two plus two minus one plus one minus two plus two. चलो बताओ, oxidation number of sulphur plus five and zero, ये वाला और ये वाला प्लस फाइव का है और ये जीरो वाले हैं। Oxidation number of oxygen minus two only, अब ये मत बोलना सर माइनस वन, ये भी तो गिनो, माइनस वन ये भी है, माइनस टू हो जाएगा। ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ एन, एन का क्या आएगा, प्लस वन। परोक्सी लिंकेजेस, इसको परोक्सी लिंकेज नहीं बोलते, ध्यान रखना, परोक्सी लिंकेज है जीरो। तो इस तरीके से आपको करना है, ठीक है। तो समझ गए स्ट्रक्चर वाले। अब आपको यहां पर कुछ मिक्स्ड ऑक्साइड के और दिखते हैं, तो मैं यहां ऊपर लिख देता हूं कौन किस फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। जैसे F E three O four है, एवरेज तो आप निकाल लोगे प्लस एट बाई थ्री, लेकिन ये एग्जिस्ट करता है F E O dot F E two O three में, ऐसा होता है, मिक्स्ड ऑक्साइड होते हैं, ठीक है। तो ये एक्चुअल में प्लस टू और ये प्लस थ्री होता है, एवरेज निकालोगे तो एट बाई थ्री आएगा। इसी तरीके से P B three O four, minium सिंदूर बोलते हैं जिसको, है ना, ये एग्जिस्ट करता है two times P B O dot P B O two में, ठीक है। तो ये क्या होता है, प्लस टू और ये प्लस फोर होता है। तो ध्यान रखना आप, अगर एवरेज निकालोगे तो इसकी एट बाई थ्री आएगी आयरन की, और यहां लेड की एट बाई थ्री आएगी, लेकिन इंडिविजुअल ये प्लस टू और प्लस थ्री है और ये प्लस टू और प्लस फोर है, ठीक है, ध्यान रखना आप ये। तो मिक्स्ड ऑक्साइड के भी कभी अगर आ जाए इंडिविजुअल निकालना, तो इस तरीके से दो ध्यान रखने, बस इतने में काम हो जाएगा। समझ गए सारे स्ट्रक्चर किस तरीके से करते हैं। अब होता क्या है, कई बार आपको डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि बताओ किसमें पेरोक्सी लिंकेज है और किसमें पेरोक्सी लिंकेज नहीं है, तो आपको वो कैसे चेक करना है। अगर स्ट्रक्चर याद है तो बहुत अच्छी बात है, मान लो गलती से स्ट्रक्चर भूल गए, नहीं याद आ रहा, एग्जाम में बैठे हो समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि इतना लोड रहता है दिमाग पे, बहुत टेंशन होती है कि मान लो कोई स्ट्रक्चर याद ही नहीं आ रहा कि इसमें क्या था, वो था कि नहीं था, तो उससे बचने के लिए एक तरीका आपको बता देता हूं मैं। किसी भी कंपाउंड में बिना स्ट्रक्चर के पेरोक्सी लिंकेज कैसे निकालनी है, पता कैसे करना, वो मैं आपको बताता हूं, पहले आप ये नोट कर लो।
चलो आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको सुपर ट्रिक बताता हूं, किसी भी कंपाउंड में पेरोक्सी लिंकेज निकालना हो तो कैसे पता चलता है, ठीक है। ध्यान से समझ लो, सिंपल सा है बिल्कुल। अगर पहले तो मैं बताऊंगा पेरोक्सी लिंकेज है या नहीं है, और फिर ये भी बता दोगे कितनी है, ठीक है। तो अगर मैं आपसे पहले बात करूं कि पेरोक्सी लिंकेज पता करो है या नहीं है, ठीक है, तो वो कैसे पता करते हो? Peroxy linkage is present, peroxy linkage is present when average oxidation number, average oxidation number is greater than maximum oxidation number of the element, central atom का निकालेंगे। जैसे अगर मैं आपको एग्जांपल के तौर पे बताऊं सी आर ओ फाइव, ठीक है, बताना है पेरोक्सी लिंकेज है या नहीं है, आप स्ट्रक्चर भूल गए हो, तो आप क्या करो, सी आर को अंडरलाइन करो और इसका एवरेज निकाल लो, कितना भी आए, सही आए गलत आए उससे मतलब नहीं है, आप इसको एक्स मान के सॉल्व कर लो। एक्स ऑक्सीजन का क्या होता है माइनस टू, पांच लगे हैं तो माइनस दस इज इक्वल टू जीरो, तो एक्स क्या आ गया प्लस टेन आ गया, ठीक है। ये गलत है, हमें पता है ये गलत है, लेकिन हम पता कर रहे हैं, ये ट्रिक है, तो ट्रिक में ऐसे ही होता है कि हमें पता करना है कि पेरोक्सी लिंकेज है या नहीं है, तो जो भी आ रहा है गलत आ रहा है भले ही, तो निकाल लो आप। तो एक्स क्या आ गया प्लस टेन, क्या आ गया ये प्लस टेन। अब ये मत बोल देना कि सर सी आर का प्लस टेन होता है, इसका होता तो प्लस सिक्स ही है, लेकिन ये हम ये वाला निकाल रहे हैं पेरोक्सी लिंकेज पता करने के लिए तरीका है ये। तो एक्स क्या आ गया प्लस टेन। अब बताओ सी आर की मैक्सिमम क्या होती है, जो भी एलिमेंट आपको मिले वो जिस ग्रुप में आता है वो उसकी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर है, ध्यान रखना। मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर कैसे पता करोगे, ग्रुप नंबर से पता करोगे। पी ब्लॉक के लिए टेन में से माइनस कर दो, जैसे सल्फर की मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर कितनी लोगे, सिक्सटीन ग्रुप में आता है ना, तो टेन माइनस कर दो, मतलब सिक्स्थ ग्रुप मानेंगे उसका। और क्रोमियम तो वैसे भी सिक्स्थ ग्रुप में ही आता है, ठीक है। तो पी ब्लॉक के लिए टेन में से माइनस करके लिख देना ग्रुप नंबर, और बाकियों के लिए जैसा ग्रुप नंबर है वही चलेगा। तो सी आर सिक्स ग्रुप में आता है, तो मैक्सिमम क्या है इसकी सिक्स। बताओ टेन और सिक्स में, टेन और सिक्स में कौन बड़ा, टेन बड़ा, तो एवरेज बड़ा किससे, मैक्सिमम से, मतलब yes, yes peroxy linkage is present, yes peroxy linkage is present. इस तरीके से आपको पता करना है। एक और समझा देता हूं, चलो कोई और ले लेते हैं, जैसे एच टू एस ओ फाइव ले लेते हैं, ठीक है, एच टू एस ओ फाइव, बताओ जरा, अंडरलाइन कर लिया मैंने सेंट्रल एटम को, निकालो इसकी एवरेज, तो क्या आएगी टू प्लस एक्स माइनस दस इज इक्वल टू जीरो, तो एक्स क्या आ गया प्लस आठ, ठीक है। जबकि सल्फर की मैक्सिमम क्या होती है, ग्रुप नंबर सिक्सटीन है, टेन में से माइनस कर दो सिक्स, तो ग्रेटर देन प्लस सिक्स, मतलब यस पेरोक्सी लिंकेज इज प्रेजेंट। इस तरीके से आप पता करना है, बहुत आसानी से कर सकते हो, ठीक है। अब मैं बता देता हूं आपको पेरोक्सी लिंकेज कैसे निकालनी है, कितनी है, मतलब नंबर के बारे में बात करें तो मैं दो केस बना रहा हूं। Case one, case one when, when only one, only one central atom is present, only one central atom is प्रेजेंट, तो परोक्सी लिंकेज होता है average oxidation number minus maximum. ये आप चेक करने के लिए तो निकालोगे ही, बस दोनों का डिफरेंस लेके टू से डिवाइड कर दो तो ये आ जाएगा आपका क्या, परोक्सी लिंकेज कितनी है। जैसे सी आर ओ फाइव का मैं बताता हूं, सी आर ओ फाइव का आपने निकाल लिया, एवरेज मैक्सिमम निकाल लिया, बस इसका डिफरेंस लेके दो से डिवाइड, तो peroxy linkage is equal to average minus maximum by two, कितना आ गया ये फोर बाई टू मतलब टू। इस तरीके से करना है। एक और कर लेते हैं, जैसे K three C R O eight है, K three C R O eight है, ठीक है, इसका एक्स निकाल लो तो three plus x minus sixteen is equal to zero, तो एक्स क्या आ गया थर्टीन आ गया। तो परोक्सी लिंकेज देखो एक ही सेंट्रल एटम है तो परोक्सी लिंकेज थर्टीन और माइनस इसकी मैक्सिमम कितनी होती है सी आर की, सी आर की मैक्सिमम कितनी होती है सिक्स होती है ना, तो thirteen minus six divided by two कितना आ गया, कितना आ गया सेवन बाई टू मतलब साढ़े तीन। साढ़े तीन तो कुछ होता नहीं है, तीन से ज्यादा अगर ऊपर निकल रहे हो तो चौथा बॉन्ड बना देना, मतलब नियरली इक्वल टू फोर, मतलब परोक्सी लिंकेज कितनी आ गई फोर आ गई, साढ़े तीन को राउंड ऑफ करके फोर लिख लिया। तो इस तरीके से निकालना है। दूसरा केस क्या बनेगा, केस टू ये बनेगा कि when two central atoms are present, two central atoms are present, अगर दो सेंट्रल एटम प्रेजेंट हैं तो peroxy linkage is equal to simple सा होता है average oxidation number minus maximum oxidation number, ठीक है, सिंपल सी बात है, एवरेज माइनस मैक्सिमम। जैसे H two S two O eight है, ठीक है, अब आप देखो जरा यहां दो सेंट्रल एटम है, पहले तो इसकी एवरेज निकाल लो, कितनी आएगी two plus two x minus sixteen is equal to zero, तो एक्स क्या आ गया सेवन आ गया, जबकि सल्फर की मैक्सिमम क्या होती सिक्स, तो परोक्सी लिंकेज क्या आ गई एवरेज माइनस मैक्सिमम मतलब वन। इस तरीके से आपको निकालना है, समझ गए बात को। तो परोक्सी लिंकेज है या नहीं है वो इससे पता चलेगा, कितनी है वो इससे पता चलेगा, ठीक है, क्लियर। चलो इसको नोट करो फिर आगे बढ़ते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं और ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग एजेंट के बारे में समझ लेते हैं फटाफट से क्या होता है। देखो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट को हम ऑक्सीडेंट और रिड्यूसिंग एजेंट को रिडक्टेंट बोलते हैं। कैसे पता करते हैं, जैसे कोई एक इक्वेशन से समझा देता हूं। मान लो ये लिखा है C U plus N O three negative और इससे बन रहा है सी you to positive और प्लस एन ओ टू, ऐसा लिखा है, ठीक है। तो हम ये बात किसके लिए बताते हैं, रिएक्टेंट के लिए बताते हैं कि कौन सा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन सा रिड्यूसिंग एजेंट है, यूजुअली ऐसा होता है, ठीक है। कैसे करना है, आपको सेंट्रल एटम की ऑक्सीडेशन नंबर निकालनी है। अब एक ही है तो कोई दिक्कत नहीं है, जीरो। इधर नाइट्रोजन की एक्स मान के निकाल लो, तो इसको एक्स मानो, क्या आएगी ये x minus six is equal to minus one, तो प्लस फाइव आ जाएगी, ये तो निकाल सकते हो आप। और यहां तो चमकता हुआ चार्ज दिख रहा है क्या, प्लस टू, और यहां नाइट्रोजन को अंडरलाइन करके निकाल लो x minus four is equal to zero, मतलब प्लस फोर। अब क्या हो रहा है, कॉपर जीरो से प्लस टू जा रहा है, मतलब ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ रही है, यही बोलूंगा मैं, जीरो से प्लस टू ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ रही है, प्लस फाइव से प्लस फोर ऑक्सीडेशन नंबर कम हो रही है। तो जिसकी ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ती है, जिसकी ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ती है वो क्या होता है, ऑक्सीडाइजेज इटसेल्फ, ऑक्सीडाइजेज इटसेल्फ। और जो खुद ऑक्सीडाइज होता है वो सामने वाले को क्या करता है, रिड्यूस, मतलब रिड्यूसिंग एजेंट होगा। ऐसे कनेक्ट करना है, ठीक है। अगला देखो, ऑक्सीडेशन नंबर अगर कम हो रही है तो रिड्यूसेस इटसेल्फ, रिड्यूसेस इटसेल्फ, और खुद को रिड्यूस करने वाला सामने वाले को ऑक्सीडाइज करता है, तो ऑक्सीडेंट या ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। बहुत आसान है, ऑक्सीडेशन नंबर वाले मेथड से हम पता करते हैं। बाकी और भी तरीके होते हैं ऑक्सीडेशन रिडक्शन के, उतना ज्यादा डिटेल में हमें डिस्कस करना भी नहीं है। जैसे addition of oxygen, removal of oxygen, addition of hydrogen, removal of hydrogen, ये सब बहुत सारी चीजें होती हैं। ऑक्सीडेशन नंबर से ही आप अच्छे तरीके से कर सकते हो क्वेश्चन, ठीक है। तो आप देखो जरा, सीयू बता दो, सीयू क्या हो रहा था, ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ रहा था, मतलब ये रिड्यूसिंग एजेंट, तो सीयू हो गया रिड्यूसिंग एजेंट और NO3 three minus हो गया क्या, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ठीक है। ऐसा तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो गया और ये रिड्यूसिंग एजेंट हो गया। इस तरीके से आप पता करते हो। लेकिन कई बार क्या है, रिएक्शन नहीं देते हैं फिर भी पूछ लेते हैं, बताओ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन, रिड्यूसिंग एजेंट कौन। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, तीन केसेस बनाएंगे। अगर आपको रिएक्शन नहीं दी है, सीधा कंपाउंड लिखा है, तो केस वन क्या है, इफ सेंट्रल एटम, ठीक है, आप सेंट्रल एटम का ऑक्सीडेशन नंबर निकाल लो, ठीक है। कभी क्या है, सेंट्रल एटम आपको पता नहीं चल पाता, तो आपको फिर उस केस में याद भी होना चाहिए। जैसे एच टू ओ टू है, अब एच टू ओ टू में सेंट्रल क्या लें, तो ऑक्सीजन ले लेना, क्योंकि हाइड्रोजन तो प्लस वन में होता है। तो इस तरीके से आप समझ जाओगे, क्वेश्चन देख के आपको समझ में आ जाएगा। If central atom is in its maximum oxidation number, अगर खुद सेंट्रल एटम, अगर एलिमेंट अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर में है तो वो उससे ऊपर थोड़ी जाएगा। भाई अगर कोई इंसान मैक्सिमम पे खड़ा है तो उससे ऊपर नहीं जाएगा ना, मैक्सिमम बोलते ही उसे। मतलब ऑक्सीडेशन नंबर अगर मैक्सिमम है तो उससे ऊपर नहीं जाना, मतलब वो अपने आप को क्या करेगा, रिड्यूस करेगा, मतलब रिड्यूसेस, रिड्यूसेस इटसेल्फ, और खुद को रिड्यूस करेगा तो क्या बोलते हो, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। जैसे कुछ कॉमन एग्जांपल आपको पहले से याद है, मैं एक बार फिर भी लिख देता हूं। के एम एन ओ फोर देखो, ये ऑलरेडी प्लस सेवन में पड़ा हुआ है, और मैं एम एन की जो ऑक्सीडेशन नंबर है प्लस सेवन होती है मैक्सिमम, क्योंकि सेवंथ पीरियड में, सेवंथ ग्रुप में आता है, सॉरी सेवंथ ग्रुप में आता है। जैसे K two C R two seven six group में आता है, तो ये प्लस सिक्स मैक्सिमम है। एच एन ओ थ्री की बात करें तो नाइट्रोजन की प्लस थ्री होती है maximum, and H two S O four वगैरह ई टी सी इस टाइप से लिख दिया मैंने। तो अगर कोई भी एलिमेंट अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर में है तो वो उससे ऊपर नहीं जाएगा, तो खुद को रिड्यूस करेगा, मतलब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा। सिमिलरली केस टू, ध्यान से देखना, इफ सेंट्रल एटम या element is in its minimum oxidation number, अगर मिनिमम ऑक्सीडेशन नंबर में है, इसका मतलब ये अपने आप को क्या करेगा, ऑक्सीडाइज करेगा। तो ऑक्सीडाइजेज, ऑक्सीडाइजेज इटसेल्फ, और अपने आप को ऑक्सीडाइज करेगा तो क्या बोलोगे उसको, रिड्यूसिंग एजेंट बोलोगे ना। अगर अपने आप को ऑक्सीडाइज करेगा तो क्या बोलोगे, रिड्यूसिंग एजेंट बोलोगे, ठीक है। चलो ध्यान से देखो जरा, कुछ जैसे एच टू एस हो गया, सल्फर माइनस टू में है, S N C L two की बात करें तो ये क्या है, प्लस टू में है, ठीक है, और क्लोरीन क्या है, माइनस वन में है। इस तरीके से हम बता सकते हैं और लिख सकते हैं। जैसे एच सी एल देख लो आप, एच सी एल में क्लोरीन क्या है, माइनस वन में है, ठीक है। तो ये क्या हो गए, सब रिड्यूसिंग एजेंट हो गए, ई टी सी ऐसा लिख दिया, ठीक। आगे देखते हैं केस थ्री, कभी ऐसा भी हो सकता है क्या कि अगर central atom intermediate oxidation number में हो, मिनिमम से मैक्सिमम, ठीक है, इफ सेंट्रल एटम या element is in, is in its intermediate, inter, intermediate, intermediate oxidation number, तो ये क्या होगा, ये ऑक्सीडाइज भी करेगा, रिड्यूस भी करेगा। Oxidizes, oxidizes and reduces, oxidizes and reduces itself. इसका मतलब क्या होगा, O A and R A both, दोनों ही होंगे। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे लिखा जाए H N O two plus three होती है इसकी, अब ये प्लस थ्री से प्लस फाइव में भी जा सकता है और नीचे तो बहुत सारी होती है, plus two plus one zero minus three, है ना, तो ये हो गया। इसी तरीके से लिख रहा हूं एच आई ओ थ्री लिख देते हैं, ठीक है, तो ये प्लस फाइव में है तो प्लस सेवन में जा सकता है और नीचे भी आ सकता है, तो इस टाइप के और भी बहुत सारे हो सकते हैं, ठीक है। तो ई टी सी मैंने लिख दिया। मतलब सीधा सा इन तीनों को अगर एक लाइन में बोलूं तो ऐसा कि ऑक्सीडेशन नंबर किसी एलिमेंट की मैक्सिमम तो वो क्या हो जाएगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, मिनिमम तो क्या हो जाएगा, रिड्यूसिंग एजेंट, बीच में तो क्या हो जाएगा, दोनों, ठीक है। फटाफट से इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं और अगला टॉपिक है हमारा नॉर्मेलिटी, ठीक है। ध्यान से समझ लो क्या होता है। जैसे मोलैरिटी था उसी तरीके से हम इसको डिफाइन करते हैं। नॉर्मेलिटी कैपिटल एन होता है number of gram equivalents, number of gram equivalents divided by volume in litre, मतलब gram equivalent present per litre of the solution is called normality. और इसमें वॉल्यूम टर्म आ रहा है तो normality temperature dependent concentration term है, ध्यान रखना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब ये जो नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट है कैसे निकले, नंबर ऑफ मोल्स कैसे निकालते हो, वेट अपॉन मॉलिक्यूलर वेट। उसी तरीके से नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट होता है वेट अपॉन इक्विवेलेंट वेट, ठीक है, ईडब्ल्यू मतलब इक्विवेलेंट वेट। अब ये जो इक्विवेलेंट वेट है ये क्या होता है, इक्विवेलेंट वेट वो वेट होता है जो किसी पर्टिकुलर कंपाउंड से वन ग्राम हाइड्रोजन या एट ग्राम ऑक्सीजन या थर्टी फाइव पॉइंट फाइव ग्राम क्लोरीन को डिस्प्लेस करना या उसके साथ रिएक्ट करने में जो यूज वेट होता है उसको हम इक्विवेलेंट वेट बोलते हैं, ठीक है। तो उसको ज्यादा डिटेल में तो नहीं जाएँगे अपन, crash course की तरह पढ़ रहे हैं तो अपन डायरेक्ट निकालना सीखेंगे क्या। Equivalent weight is equal to क्या होता है, एटॉमिक, और या तो एटॉमिक वेट या मॉलिक्यूलर वेट, ठीक है, एटॉमिक या molecular weight divided by N factor. अब ये जो एन फैक्टर है ना, ये बड़ी अच्छी चीज है। एन फैक्टर की हेल्प से ही हम सारी चीजें कैलकुलेट करेंगे। एन फैक्टर आ जाएगा तो इक्विवेलेंट वेट निकालेंगे, इक्विवेलेंट वेट आ जाएगा तो नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट निकालेंगे, नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट तो नॉर्मेलिटी निकालेंगे। ऐसा लोग करते हैं, हम नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे, एन फैक्टर सीख लेंगे और सीधे मोलैरिटी से कनेक्ट कर देंगे इसको, तो आप इन सब चीजों से बच जाओगे, ठीक है। अगर आपको नॉर्मेलिटी निकालनी है डायरेक्ट, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। नॉर्मेलिटी का फॉर्मूला होता है मोलैरिटी इनटू एन फैक्टर, ये फॉर्मूला है। तो हम क्या करेंगे, मोलैरिटी निकालना आसान है और फीलिंग भी अच्छी आती है मोलैरिटी निकालने में। मोल पर लीटर हो गई मोलैरिटी। बस एन फैक्टर पढ़ लो, एन फैक्टर अगर समझ में आ गया तो मजा आ गया। यहां एन फैक्टर पुट करो, मोलैरिटी निकालना आप जानते हो, या तो दे रखी होगी नॉर्मेलिटी निकाल लेना, समझ रहे हो बात को। तो इस तरीके से हम नॉर्मेलिटी निकाला करेंगे। अगर डायरेक्ट इक्विवेलेंट वेट पूछा है तब तो आपको ऐसे ही निकालना पड़ेगा, है ना। तो अगर नॉर्मेलिटी निकालना है तो हम ये फॉर्मूला फॉलो करेंगे, मोलैरिटी इंटू एन फैक्टर। अब एन फैक्टर समझ लो क्या होता है। एन फैक्टर अलग अलग टाइप की स्पीसी के लिए अलग अलग होता है। तो मैं एसिड का, बेस का, सॉल्ट का और Redox Reactions का इनका मैं एन फैक्टर आपको पढ़ाने जा रहा हूं। तो पहला है केस वन फॉर एसिड्स, बहुत आसान है। एसिड के लिए एन फैक्टर होता है number of H plus ions, number of H plus ions furnished in the solution, in the solution. और एक्वा सॉल्यूशन यूजुअली अपन लेते हैं। तो एक्वा सॉल्यूशन में कितने एच प्लस आयन मिल रहे हैं वो एसिड का एन फैक्टर है। जैसे अगर मैं आपसे बोलूं H two S O four ने एक एच प्लस दिया, क्या बनाया, H S O four minus, तो इसका एन फैक्टर क्या हो गया, वन हो गया। अब ध्यान से सुनना, इसका एन फैक्टर वन भी हो सकता है, टू भी हो सकता है। टू कब होगा, जब H two S O four को मैं ऐसे लिखूंगा, ध्यान से देखना, दो H plus plus S O four two minus, तो अब इसका एन फैक्टर क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। ध्यान से सुन लो, एन फैक्टर इसका वन भी हो सकता है, एन फैक्टर इसका टू भी हो सकता है, डिपेंड करता है कि कितने एच प्लस आप निकाल रहे हो। तो ऐसा नहीं कि रट के चले जाओ कि sir H two S O four का टू होता है। हाँ, H two S O four का टू होता है, जब रिएक्शन ना दे रखी हो तब टू ही लेना है, मैक्सिमम लेना है। जब रिएक्शन ना दे रखी हो, सिर्फ ये बोल दे what is the N factor of H two S O four, तो तुरंत बोल दो उसके मुंह पे टू, समझ रहे हो ना, इस तरीके से। लेकिन अगर उसने रिएक्शन लिख के दे दी तो अब आप ये देख लोगे भाई साहब H two S O four ने कितने एच प्लस दिए, एक ही दिया तो एन फैक्टर वन, दो दिए तो एन फैक्टर टू, समझ रहे हो बात को। इसी तरीके से और देखो जरा, एच थ्री पी ओ फोर की अगर मैं बात करूं, एच थ्री पी ओ फोर, इसका एन फैक्टर क्या क्या हो सकता है, वन भी हो सकता है, टू भी हो सकता है, थ्री भी हो सकता है। कुछ नहीं लिखा, रिएक्शन नहीं दी तो हम मैक्सिमम लेके चलेंगे थ्री। इसी तरीके से H three P O three का देखो जरा, अब इसमें आपको इसका स्ट्रक्चर पता होना चाहिए, बहुत बार बता चुका हूं मैं, है ना। इसका एन फैक्टर क्या हो सकता है, वन भी हो सकता है, टू भी हो सकता है, क्योंकि एक एच तो पी के साथ जुड़ा है। अगर मैं H three P O two का बोलूंगा तो इसका एन फैक्टर वन ही होगा, क्योंकि एक ही ऑक्सीजन से जुड़ा होता है एच, बाकी दो एच किससे जुड़े होते हैं, पी से, समझ रहे हो ना आप। तो इस तरीके से पता करते हैं। कुछ और लिख देता हूं, एच थ्री बी ओ थ्री, इसका एन फैक्टर क्या होता है, इसका एन फैक्टर वन होता है, मैंने आपको बोरॉन फैमिली बताया था।
एक बहुत अच्छी रिएक्शन थी, H three B O three plus O H minus, एक कॉम्प्लेक्स बनता था, सिस डायोल मिलाते थे तो फॉरवर्ड डायरेक्शन में रिएक्शन जाती, एसिडिटी बढ़ती थी, ध्यान करो वो वाली रिएक्शन है ये। तो ऐसा नहीं कि इसमें तीन एच हैं तो निकाल दोगे आप, इसका एन फैक्टर वन होता है क्योंकि ये वाटर का एच प्लस रिलीज करता है, अपना एच प्लस नहीं देता, इसलिए इसको नॉन प्रोटिक एसिड भी बोलते हैं, है ना। तो ये कहानी है एसिड के लिए, समझ गए। एसिड के लिए एन फैक्टर वेरी कर सकता है, वन टू थ्री, जितने भी उसमें एच प्लस रिप्लेसेबल हैं वो सब एन फैक्टर में काउंट हो जाएँगे। कुछ नहीं दिया है तो मैक्सिमम लेके चलते हैं, ठीक है। इसका मैक्सिमम क्या एक, एक ही होता है तो एक ही है, इसका भी क्या एक ही होता है, इसका क्या है वन टू, तो हम मैक्सिमम टू लेके चलेंगे अगर रिएक्शन नहीं दे रखी है। इसका वन टू थ्री, रिएक्शन नहीं दे रखी तो मैक्सिमम थ्री लेके चलेंगे। समझ गए बात को? फटाफट से एसिड का नोट करो, फिर बेस और सॉल्ट का समझते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं, बेस और सॉल्ट का और समझ लो फटाफट से क्या होता है। देखो बेस के लिए एन फैक्टर होता है number of, number of O H minus ions furnish in the solution, number of O H minus ions furnish in the solution या एक्वस सॉल्यूशन, ठीक है। तो हम करें क्या करेंगे, जैसे अगर मेरे पास अल्कली मेटल है एम ओ एच, तो इसका एन फैक्टर क्या होगा वन, क्योंकि एक ही ओ एच निकल सकता है। लेकिन अगर अल्कलाइन अर्थ मेटल है एम ओ एच होल ट्वाइस, तो एन फैक्टर वन भी हो सकता है, टू भी हो सकता है, डिपेंड करता है कितने ओ एच निकल रहे हैं। अगर कुछ नहीं दिया है तो मैक्सिमम लेके चलेंगे, टू बोल देंगे। इसी तरीके से M O H whole thrice का, जैसे एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड की बात करूं तो एन फैक्टर वन भी हो सकता है, टू भी और थ्री भी, डिपेंड करता है कितने ओ एच निकल रहे हैं। कुछ नहीं दिया तो मैक्सिमम तीन लेके चल लेंगे, इस टाइप से, समझ गए। चलो आगे बढ़ते हैं। सॉल्ट के लिए, सॉल्ट के लिए बहुत सिंपल है, N factor is equal to total positive charge, total positive charge और, और टोटल नेगेटिव चार्ज। चाहे तो पॉजिटिव ले लो या नेगेटिव ले लो, जो आपकी इच्छा है। मैं पॉजिटिव लेके चलूंगा, ठीक है। जैसे अगर मेरे पास लिखा है NaCl, बताओ कितना पॉजिटिव चार्ज है, Na पर वन है तो एन फैक्टर वन हो गया, ठीक है। ऐसा जैसे CaCl2, बताओ Ca पर कितना चार्ज है, प्लस टू है तो एन फैक्टर क्या हो गया, टू हो गया। बताओ Ca3PO4 whole twice, Ca3PO4 whole twice, N factor बोल दो फटाफट से जल्दी से बोलो। Ca पर कितना चार्ज है, टू प्लस, कितने लगे हैं Ca, तीन, तीन इंटू दो क्या हो गया, छह। इस तरीके से निकालना है, समझ गए। AlPO4, AlPO4 बता दो फटाफट से, टोटल चार्ज कितना है इस पर, प्लस थ्री, तो एन फैक्टर क्या हो गया, थ्री। तो या तो टोटल पॉजिटिव लेना है या नेगेटिव, मैं प्लस लेके चलूंगा, आप भी प्लस लेके चल लो, कोई दिक्कत नहीं है ना। तो टोटल पॉजिटिव चार्ज निकाल लिया करो, समझ गए बात को। तो ये था एन फैक्टर एसिड का, बेस का और सॉल्ट का, ठीक है। अब मैं एन फैक्टर आपको redox में बता रहा हूं, अलग अलग केसेस उसमें होते हैं, ठीक है। नोट करो फिर स्टार्ट करते हैं। चलो तो हमने एसिड का, बेस का, सॉल्ट का पढ़ लिया, अब redox का पढ़ लो, ठीक है। कुछ दो तीन केसेस कवर करेंगे, बाकी redox में बहुत सारे केसेस होते हैं जो इंपॉर्टेंट है वो कवर करेंगे। redox रिएक्शन की बात करें तो पहला केस redox में भी क्या है, वो ये है कि when, when only one atom, when only one atom can undergo When only one atom can undergo either oxidation, either oxidation और रिडक्शन, ठीक है, या तो ऑक्सीडेशन हो रहा हो या रिडक्शन। और यहां पर मैं आपको हाफ ऑफ रिएक्शन का बता दूंगा, बाकी पूरी कंप्लीट redox होती तो आधे आधे रिएक्शन के निकालना होता आपको, लॉ ऑफ इक्विवेलेंस जब लगाते हो तो, है ना। तो देखो जैसे अगर मान लो मेरे पास लिखा है के एम एन ओ फोर, तो के एम एन ओ फोर अगर एम एन प्लस टू बना रहा है, ठीक है, तो ये प्लस सेवन है इसका ऑक्सीडेशन नंबर और यहां प्लस टू है, तो प्लस सेवन से प्लस टू कितने का चेंज है, प्लस सेवन से प्लस टू चेंज है पांच का, और कितने एम एन है, एक, तो पांच इंटू एक पांच हो गया, ऐसे निकालते हैं। मतलब redox में एन फैक्टर निकालने का तरीका यह है कि difference in oxidation number into number of atoms. तो डिफरेंस इन ऑक्सीडेशन नंबर सात माइनस दो पांच into number of atoms M N का एक है, तो पांच इंटू एक पांच। इसी तरीके से अगर मेरे पास लिखा है के एम एन ओ फोर से अगर मैं बनाऊं M N O four, K two M N O four, ठीक है, तो प्लस सेवन से कहां जा रहे हो, प्लस सिक्स, कितने का चेंज है, एक का, एक M N multiply with one मतलब वन आएगा, पांच यहां आएगा। अगला समझ रहे हो ना बात को, के एम एन ओ फोर इससे बना रहा हूं मैं एम एन ओ टू, ठीक है, प्लस सेवन से कहां जा रहे हो, प्लस फोर, कितने का चेंज है, सेवन से फोर में चेंज आया थ्री का, और एक एम एन तो नेट चेंज थ्री का। तो के एम एन ओ फोर के एन फैक्टर अलग अलग हो सकते हैं, ध्यान रखना। पहला वाला ये था किसमें, एसिडिक मीडियम में, सेकंड वाला होता है किसमें, बेसिक मीडियम में, थर्ड वाला किसमें होता है, न्यूट्रल और स्लाइटली अल्कलाइन, न्यूट्रल और स्लाइटली अल्कलाइन, स्लाइटली अल्कलाइन, ठीक है। और ये आपको याद करने का तरीका मैंने बता चुका हूं डी ब्लॉक में, ऐसे याद करना, वन थ्री फाइव बना, इनके जो एन फैक्टर हैं बेसिक में वन, न्यूट्रल में थ्री और एसिडिक में फाइव, और न्यूट्रल मतलब अल्कलाइन, ठीक है। बेसिक में वन, न्यूट्रल में क्या है थ्री और एसिडिक में कितना है फाइव, तो वन थ्री फाइव बना, इस तरीके से याद कर लेना। एक K two C R two O seven का और याद करना है आपको, K two C R two O seven ये जाता है सी आर प्लस थ्री में, एसिडिक मीडियम में ये रिएक्शन होती है इसकी, ठीक है, तो इसका तो एन फैक्टर फिक्स रहता है। प्लस सिक्स से प्लस थ्री कितने का चेंज है, तीन का चेंज है, कितने सी आर, दो सी आर, तीन इंटू दो छह, एन फैक्टर छह, तो K two C R two O seven का एन फैक्टर सिक्स होता है, के एम एन ओ फोर का वेरी करता है, वन थ्री फाइव बना। तो ये जरूर आपको याद करके जाना। अगर कभी भी एसिड बेस या redox टाइट्रेशन के क्वेश्चंस बनते हैं तो इनसे जरूर पूछते हैं, तो इसलिए ये एन फैक्टर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको बिल्कुल याद करके ही जाना है, ठीक है। तो ये हो गया केस वन। सेकंड चलते हैं केस टू पर। केस टू क्या है, when, when two और more atoms, when two और more atoms can undergo, can undergo either oxidation, either oxidation और रिडक्शन, आइदर ऑक्सीडेशन और रिडक्शन, लेकिन एक से ज्यादा एटम में ऐसा हो। जैसे एग्जांपल के तौर पे देखो, Fe S2 से बना रहे हैं Fe3+ plus plus O2। अब आप ध्यान देना यहां पर Fe S2 होता है आयरन पायराइट, तो Fe यहां पर प्लस टू होता है, सल्फर माइनस वन, यहां Fe plus three और सल्फर प्लस फोर। अब देखो जरा, आयरन प्लस टू से प्लस थ्री ऑक्सीडाइज हो रहा है, सल्फर माइनस वन से प्लस फोर ऑक्सीडाइज हो रहा है। ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा, पायराइट में माइनस वन होती है सल्फर की। तो ये माइनस वन से कहां जा रहा है, प्लस फोर। कितने का चेंज है, पांच का। माइनस वन से प्लस फोर, पांच का चेंज होता है, तीन का मत लिख देना है ना। इंटू कितने सल्फर, दो, नेट चेंज दस का। दो से तीन कितने का चेंज, एक का, एक ही आयरन इंटू वन। तो यहां जो एन फैक्टर आता है वो आता है N factor one plus N factor two plus three plus four, अगर बहुत सारे एलिमेंट हैं तो, लेकिन दो वाला ही आएगा आपके सामने। तो इसका वन, इसका टेन, टोटल इलेवन। आयरन का वन, सल्फर का टेन, टोटल इलेवन। इस तरीके से करना। एक और बता दूं, एक और कर लो, F E C two O four, ध्यान से देखना। F E C two O four में एफ ई टू प्लस है, एफ ई प्लस थ्री में गया और सी ओ टू में गया सी टू ओ फोर। अब ध्यान दो, यहां एफ ई प्लस टू होता है क्योंकि C two O four oxalate ion होता है, C two O four two negative, तो C two O four two negative से निकालोगे कार्बन पे प्लस थ्री आएगा। आप अलग से करके देख लो, C two O four two negative में कार्बन पे प्लस थ्री, ये क्या है आपका प्लस थ्री और ये क्या है प्लस फोर। तीन से चार कितने का चेंज, एक का, कितने कार्बन दो, नेट चेंज दो का। आयरन प्लस टू से प्लस थ्री कितने का चेंज, एक का, कितने आयरन एक, नेट चेंज वन का। तो N factor is equal to one plus two is equal to three. तो इस तरीके से करना है जब कभी भी एक से ज्यादा एटम ऑक्सीडाइज हो रहे हो या रिड्यूस हो रहे हो। समझ गए बात को? तो पहला केस कौन सा है, एक ही एटम में या तो ऑक्सीडेशन या रिडक्शन हो रहा हो, और दूसरा केस क्या है, मतलब दो से ज्यादा भी हो सकते हैं एटम, लेकिन यूजुअली दो ही मिलेंगे। तो दो एटम में या तो ऑक्सीडेशन या रिडक्शन, तो उनका इंडिविजुअल एन फैक्टर निकाल के उसको ऐड कर देना। jee मेन और neet में इन दोनों से ही क्वेश्चन आएगा, और एक डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन से आ सकता है, तो उसको भी कवर कर लेते हैं। बस ये तीन केस आपको पढ़ने हैं, केस वन, केस टू और अगला केस थ्री। ठीक है, नोट कर लो, स्टार्ट करते हैं। चलो तो अब आगे बढ़ते हैं। डिस्प्रोपोर्शनेशन के लिए एन फैक्टर देख लो कैसे निकालना है। बहुत आसान होता है एन फैक्टर निकालना, ध्यान से देखो। हम क्या करेंगे, एन फैक्टर लिखेंगे डिस्प्रोपोर्शनेशन के लिए N one into N two upon N one plus N two, क्योंकि डिस्प्रोपोर्शनेशन में क्या होता है, ऑक्सीडेशन रिडक्शन दोनों ही होता है एक ही एलिमेंट का। ठीक है, जैसे एग्जांपल से समझ लो, मेरे पास लिखा है एक्स टू और इससे बन रहा है एक्स नेगेटिव और बन रहा है एक्स ओ थ्री नेगेटिव, इस तरीके से लिखा हुआ है। तो मुझे एन फैक्टर निकालना है इस रिएक्शन में, क्या होगा, एक्स टू का एन फैक्टर निकालूंगा कैसे, जीरो से माइनस वन, ठीक है, इसका ऑक्सीडेशन नंबर निकालना जरा क्या आएगा, x minus six is equal to minus one, plus five आएगा, ठीक है। जीरो से माइनस वन कितने का चेंज, एक का चेंज, कितने हेलोजन दो, नेट चेंज कितने का, दो का। जीरो से पांच कितने का चेंज भाई साहब, पांच का, दो हेलोजन टोटल चेंज दस का।
N factor is equal to आएगा two into ten upon two plus ten. भाई ऑक्सीडेशन के लिए और रिडक्शन के लिए एक को एन वन एक को एन टू मान लो, बस two into ten upon two plus ten कितना हो गया, बीस बाय बारह, मतलब फाइव बाई थ्री लिख दूं, ठीक है। इस तरीके से निकालते हैं, समझ गए बात। चलो आगे बढ़ते हैं, एक और एग्जांपल समझाता हूं। एक तो ये हो गया एक्स टू वाला इंपॉर्टेंट एग्जांपल है, इसलिए मैं डिस्कस कर रहा हूं ये। दूसरा तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पी फोर से बन रहा है पी एच थ्री, क्या बन रहा है पी एच थ्री, और प्लस बन रहा है H two P O two negative, H two P O two negative. P four में फॉस्फोरस का ऑक्सीडेशन नंबर क्या है जीरो, यहां क्या है माइनस थ्री। इसका निकालना फॉस्फोरस का two plus x minus four is equal to minus one, मतलब प्लस वन। जीरो से माइनस थ्री कितने का चेंज, तीन का, इंटू कितने फॉस्फोरस चार, नेट चेंज बारह का, सही है ना। आगे देखो जीरो से प्लस वन कितने का चेंज वन, चार फॉस्फोरस, नेट चेंज चार का। तो N factor is equal to आएगा N one into N two upon N one plus N two, ठीक है। फोर्टी एट अपॉन बारह और चार सोलह, तीन आ जाएगा। इस तरीके से निकालते हैं अपन। अगला एक और देख लो, एस एट से बना रहे हो एस टू माइनस। अच्छा डिस्पोजिनेशन तो पहचान लेते हो ना, एलिमेंट में ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों ही हो रहा हो। जैसे यहां देखो जीरो से माइनस वन रिडक्शन, जीरो से प्लस फाइव ऑक्सीडेशन, तो एक ही एलिमेंट का ऑक्सीडेशन और उसी का रिडक्शन, मतलब डिस्पोजिनेशन, ऐसे देखना है, ठीक है। यहां सल्फर क्या भाई साहब जीरो, यहां माइनस टू, यहां निकालना जरा क्या आएगी two x minus six is equal to minus two, plus two आ जाएगी ये निकालोगे तो। जीरो से माइनस टू कितने का चेंज भाई साहब दो का, कितने सल्फर आठ, नेट चेंज कितने का सोलह का। जीरो से प्लस दो कितने का चेंज है दो का, आठ सल्फर सोलह का चेंज, सही है। तो N factor is equal to सोलह इंटू सोलह अपॉन सोलह प्लस सोलह, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका कितना, कितना लिख दूं मैं, सोलह कॉमन लेके काट दो, ठीक है। तो एक सोलह उड़ गया, सोलह बाई दो आठ आ जाएगा एन फैक्टर, ठीक। तो इस तरीके से हम डिस्पोजिनेशन के लिए एन फैक्टर निकालते हैं। तो इतने ही एन फैक्टर आपको jee मेन और neet के लिए पढ़ने हैं, बाकी और भी एन फैक्टर के अलग-अलग तरीके होते हैं, बहुत सारे और भी केसेस होते हैं जो यहाँ मैं कवर नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, ऑब्वियसली अपने लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। तो केस वन, केस टू और केस थ्री, ये तीन केस के एन फैक्टर ध्यान रखो। इनका एप्लीकेशन उससे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में आ चुके हैं पहले, जिसमें हम टाइट्रेशन लगाते हैं। रुको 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 रुको, टाइट्रेशन मतलब वो भयंकर वाला टाइट्रेशन नहीं, सिर्फ दो ही चीजें पढ़नी है आपको टाइट्रेशन में। एक पढ़ना है एसिड बेस टाइट्रेशन और दूसरा पढ़ना है redox. आपको बाकी कोई टाइट्रेशन जबरदस्ती का नहीं पढ़ाया जाएगा, आयोडोमेट्रिक, आईडीमेट्रिक, जमाने फलाना डिमका इस टाइप का कुछ भी नहीं। सिर्फ और सिर्फ हम दो टाइप का टाइट्रेशन कवर करेंगे, एसिड बेस और redox. फटाफट से लिखो, तुरंत मैं अभी खत्म कराता हूं, है ना, क्वेश्चन के साथ करवाऊंगा, आराम से समझ जाओगे। नोट कर लो पहले से।
चलो तो हम टाइट्रेशन में सिर्फ दो ही टाइप के टाइट्रेशन की बात करेंगे, एसिड बेस और redox. बहुत आसान है। जैसे एसिड बेस टाइट्रेशन में क्या होता है, अपने पास एक, देखो टाइट्रेशन का थोड़ा सा बेसिक भी समझा देता हूं। अपने पास एक टाइट्रेट होता है और एक टाइट्रेंट होता है। जब इन दोनों की रिएक्शन होती है टाइट्रेट और टाइट्रेंट की, तो क्या हो जाता है, जब कभी भी टाइट्रेट टाइट्रेंट रिएक्शन करते हैं तो एक एंड पॉइंट या इक्विवेलेंस पॉइंट आता है। तो हम उस पॉइंट पर क्या करते हैं, टाइट्रेशन को रोक के ग्राम इक्विवेलेंट मेजर कर लेते हैं, मतलब ग्राम इक्विवेलेंट बराबर करके कैलकुलेशन कर लेते हैं। ये बेसिक सा है टाइट्रेशन में। तो चलो अगर मैं एसिड और बेस का टाइट्रेशन यानी रिएक्शन करा रहा हूं, आप तो ये समझो एसिड की बेस से रिएक्शन हो रही है, तो जब इक्विवेलेंस पॉइंट या एंड पॉइंट आता है तो हम उस टाइम पर क्या लिखते हैं, at end point gram equivalents, gram equivalents of acid is equal to gram equivalents of base. Acid के ग्राम इक्विवेलेंट बेस के ग्राम इक्विवेलेंट के बराबर होते हैं। अब ये ग्राम इक्विवेलेंट निकालने का तरीका अलग-अलग होता है। ग्राम इक्विवेलेंट दो तरीके से निकलता है। देखो ऐसा होता है, जो ग्राम इक्विवेलेंट है ना, ग्राम इक्विवेलेंट दो तरीके से निकलता है। ये होता है, ये ग्राम इक्विवेलेंट होता है मोल इंटू एन फैक्टर और normality into volume in litre, ठीक है। ये ग्राम इक्विवेलेंट होता है, मोल इंटू एन फैक्टर और normality into volume in litre, ये ग्राम इक्विवेलेंट होता है। इस तरीके से निकलते हैं। पीछे हमने नॉर्मेलिटी के फॉर्मूले से ही बना लिया इसको। अब मेरे पास क्या होता है, जब कभी भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो जैसे एसिड के आपको मोल दे देते हैं और बेस के मोल निकालने होते हैं, ऐसा होता है। तो आप मोल के फॉर्म में ग्राम इक्विवेलेंट बराबर करो। अगर आपको एक के मोल और दूसरे की मोलैरिटी या नॉर्मेलिटी निकालनी है तो आप उस फॉर्म में बराबर करो। अगर आपको दोनों की नॉर्मेलिटी और एक की नॉर्मेलिटी दे दी दूसरे की निकालनी तो आप उस फॉर्म में बराबर करो। कैसे करना देखना ध्यान से। मैं इसको नॉर्मेलिटी को मोलैरिटी के तक ले जाता हूं। कैसे? नॉर्मेलिटी को लिख रहा हूं मोलैरिटी इंटू एन फैक्टर, क्योंकि यूजुअली क्वेश्चन में मोलैरिटी दी जाती है, ठीक है, और इंटू वॉल्यूम इन लीटर। तो ग्राम इक्विवेलेंट के ये फॉर्मूले हो गए। अब मैं देखो क्या लिख रहा हूं, मैं इसके तीन केस लिख रहा हूं। पहला नंबर वन, हम ग्राम इक्विवेलेंट मोल के फॉर्म में बराबर कर सकते हैं, मतलब mole into N factor is equal to mole into N factor. One को एसिड बोल दो, टू को बेस बोल दो, ठीक है। सेकंड, मैं मोल के फॉर्म में वन को लिख रहा हूं और मोलैरिटी के फॉर्म में टू को लिख रहा हूं, तो M two into N factor two into V two in litres, ठीक है। और तीसरा, मैं इधर भी मोलैरिटी लिख रहा हूं और उधर भी लिख रहा हूं, ठीक है, N one V one, N one N factor one V one in litres और M two into N factor two into V two in litres. अब यहां लीटर रखो, लीटर दोनों तरफ रहेगा या एम एल रख दो, तो मैं यहां से ये हटाई देता हूं। आपकी इच्छा है आप लीटर में रखना चाहो या एम एल में रखना चाहो, लेकिन सेकंड वाले में आपको यहां लीटर में ही रखना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि यहां मोल दे रखे हैं। तो इन तीन तरीके से हम बराबर किया करेंगे। सेम यही redox में करेंगे। जैसे यहां हमने क्या किया, gram equivalent of acid is equal to gram equivalent of base. जब कभी भी redox रिएक्शन होती है तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या करता है, रिड्यूसिंग एजेंट के साथ रिएक्शन करके क्या बनाता है, oxidise product plus reduce product, यही होता है। तो इन दोनों के इक्विवेलेंट बराबर कर दूंगा मैं यहां पर, तो क्या होगा, gram equivalent of OA, gram equivalent of OA is equal to क्या लिख दूंगा, ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ R A, मतलब gram equivalent of oxidising agent या oxidant is equal to gram equivalent of reducing agent या रिडक्टेंट। बस यही सारे फॉर्मूले आप यहां पे फिर लगा सकते हो। जैसे अगर मैं वन यहां पर किसको बोलता हूं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट को बोलता हूं, तो N one into N factor one is equal to N two into N factor two. बस आप ये समझ लो कि फॉर्मूले किस फॉर्म में लगाना, बाकी न्यूमेरिकल से तो मैं सब सिखा दूंगा आपको, ठीक है। सेकंड पॉइंट देखना जरा, N one into N factor one और इधर क्या लिख दूं मैं, M two into N factor two into V two, सही बात है, इन लीटर्स, क्योंकि एन फैक्टर हमने अच्छे से समझ लिया ना, तो अब हमारे लिए ये दोनों टाइप के टाइट्रेशन इजी हैं। देखो double titration, back titration, iodometric ये थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड हो जाते हैं, लेकिन ये दो टाइट्रेशन बहुत सिंपल है और एग्जाम में इसी से ही क्वेश्चन आता है, ठीक है। लोग जबरदस्ती टाइट्रेशन में पड़े रहते हैं कि सर टाइट्रेशन बहुत खतरनाक है, समझ में नहीं आता। जब आना ही इन दोनों से है तो यही दोनों ही करो ना, jee मेन और neet के लिए, ठीक है। M one N factor one V one is equal to M two N factor two into V two, ठीक है। अब ये आप नोट करो और मैं इसके फिर आपको क्वेश्चन करके बताता हूं। क्वेश्चन बहुत ध्यान से देखना कैसे क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, ठीक है। फटाफट से लिख लो इसे। चलो तो अब आगे बढ़ते हैं और कुछ क्वेश्चन देख लो जरा, redox टाइट्रेशन पर बेस्ड कैसे क्वेश्चन मिलेंगे आपको एग्जाम में। क्वेश्चन पढ़ लो, क्या कह रहे हैं, find the number of moles of K two C R two O seven needed to oxidise one mole of C U two S in acidic medium. पहली बात तो ये कि सी यू टू एस किस में कन्वर्ट होता है, सी यू टू एस का ऑक्सीडेशन होता है, ये कन्वर्ट होता है सी यू टू पॉजिटिव में और एस ओ टू में, ठीक है। और जो K two C R two O seven है, K two C R two O seven ये कन्वर्ट होता है सी आर प्लस थ्री में। अब इनका एन फैक्टर आप निकाल लो कैसे, यहां कॉपर क्या है, प्लस वन से प्लस टू में है, कितने का चेंज है, वन से टू में, एक का चेंज, दो कॉपर लगे हैं तो नेट चेंज कितने का, दो का। सल्फर यहां माइनस टू है, यहां प्लस फोर है, माइनस टू से प्लस फोर कितने का चेंज, सिक्स का, कितने सल्फर हैं, एक, तो नेट चेंज सिक्स का। अब देखो जरा दोनों में ही ऑक्सीडेशन हो रहा था तो एन फैक्टर क्या आएगा, दोनों का ऐड करना पड़ेगा, इसका दो आया था और इसका छह आया था तो नेट कितना आ गया, आठ, ठीक है। यहां K two C R two seven का एन फैक्टर आपको मैंने बोला था याद कर लो, ऑलवेज सिक्स, ठीक। अब मैं क्या कर रहा हूं, मुझे मोल निकालने हैं और मोल दिए हुए हैं, मतलब मैं ऐसे लगाऊंगा N one into N factor one is equal to N two into N factor two. One मैं मान लेता हूं सी यू टू एस को, टू मान लेता हूं K two C R two seven को, ठीक है। तो एन वन कितना है, वन मोल को ऑक्सीडाइज करना है, एन फैक्टर आठ, एन टू क्या करना है, निकालना है, और एन फैक्टर टू कितना है, छह, तो एन टू कितना आ गया, एट बाई सिक्स, टू से डिवाइड कर दो तो फोर बाय थ्री, ठीक है। इस तरीके से सॉल्व करेंगे। एक और क्वेश्चन देख लो, how many moles of K M N O four are needed to oxidise a mixture of one mole each F E S O four and F E C two O four. अब एक्चुअल में होता क्या है, एफ ई एस ओ फोर ये ऑक्सीडाइज करता है, के एम एन ओ फोर इसको ऑक्सीडाइज करता है, F E two S O four whole thrice, मतलब एफ ई प्लस टू से कन्वर्ट हो गया कहां पे, प्लस थ्री में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक। और F E C two O four, F E सी टू ओ फोर ये कन्वर्ट होता है एफ ई प्लस थ्री में और C two O four oxidise होता है सी ओ टू में। और K M N O four, K M N O four acidic medium में अपने आप को कहां तक ले जाता है, एम एन टू प्लस में। और के एम एन ओ फोर का एसिडिक मीडियम में एन फैक्टर याद कर लो, मैंने बोला था वन थ्री फाइव बना तो इसका एन फैक्टर एसिडिक मीडियम में पांच होता है। इनके निकाल लेंगे कैसे, आयरन प्लस टू से प्लस थ्री कितने का चेंज, एक का चेंज, और एक आयरन है लेफ्ट साइड, ठीक है, तो वन आ गया यहां पर। हमें राइट से मतलब नहीं, इससे मतलब है क्योंकि इससे रिएक्शन हो रही है, ठीक। यहां देखो, यहां मैंने बताया था एफ ई प्लस टू है और सी टू ओ फोर के ऊपर टू माइनस, तो कार्बन पे प्लस थ्री। अब प्लस टू से ये प्लस थ्री और ये क्या है प्लस फोर, प्लस टू से प्लस थ्री कितने का चेंज, एक का, एक आयरन है तो नेट चेंज वन का। कार्बन प्लस थ्री से प्लस फोर कितने का चेंज, एक का, लेकिन दो कार्बन है तो नेट चेंज दो का। और एन फैक्टर कैसे निकालोगे यहां पर, इन दोनों में ही ऑक्सीडेशन हो रहा है तो इनका ऐड कर दो तो वन प्लस टू, इसका एन फैक्टर कितना आ गया तीन, और इसका एन फैक्टर कितना है वन। अब आपसे ये बोल रहे हैं कि वन मोल ईच इसके साथ रिएक्शन हो रही है, मतलब F E S O four को भी ऑक्सीडाइज कर रहा है वन मोल और इसको भी कर रहा है। इसका मतलब K M N O four के जो भी ग्राम इक्विवेलेंट होंगे, मैं के एम एन ओ फोर को वन बोल रहा हूं तो N one N factor one वो कहां कहां यूज हो रहे हैं, वो इसको भी ऑक्सीडाइज कर रहे हैं और इसको भी, मतलब N two N factor two, N two मैंने इसको बोल दिया और अगले को एन थ्री बोल दो, तो N three into N factor three ऐसे करना है। N one K M N O four के मोल मुझे निकालने हैं, एन फैक्टर पांच है और वन मोल इसका है, इसको मैंने टू बोला, ठीक है, तो इसका एन फैक्टर क्या है वन, और वन मोल इसका भी है और इसका एन फैक्टर कितना है थ्री, तो यहां से एन वन क्या आ गया फोर बाय फाइव, ठीक है। इस तरीके से आप एग्जाम में अप्लाई करोगे लॉ ऑफ इक्विवेलेंस, ठीक है। लॉ ऑफ इक्विवेलेंस मतलब टाइट्रेशन के बारे में बता रहा हूं मैं कि टाइट्रेशन जब कभी भी करें, redox टाइट्रेशन है ये, तो इसमें जब कभी भी आपको मोल दिया हो, मोल निकालना हो तो इस फॉर्म में लगा दो। मान लो इसी क्वेश्चन में ही कुछ वॉल्यूम देके नॉर्मेलिटी या मोलैरिटी पूछते तो हम यहां पर इक्विवेलेंस को फिर ऐसे ना लिख के कैसे लिखते, M one V one N factor one ऐसे लिख देते, ठीक है। तो वो आप कर सकते हो उस टाइप के। तो ध्यान से देख लो जरा किस तरीके से लॉ ऑफ इक्विवेलेंस हमें लगाना है, इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आ चुके हैं, ठीक है। इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं, कुछ क्वेश्चन और देख लो तो आपको आइडिया लग जाएगा लॉ ऑफ इक्विवेलेंस के बारे में। ध्यान से देखना जरा। Find volume of six molar H N O three is needed to oxidise five point six gram of F E two plus to F E plus three. H N O three जो कन्वर्ट हो रहा है वो एन ओ में हो रहा है, मतलब एफ ई प्लस टू से क्या बन रहा है, एफ ई प्लस टू से बन रहा है एफ ई प्लस थ्री। कितने का चेंज है, दो से तीन, एक का चेंज है, और एक एफ ई है तो नेट चेंज वन का, सीधा सा, ठीक। H N O three convert किसमें हो रहा है, H N O three convert हो रहा है एन ओ में, प्लस फाइव से प्लस टू कितने का चेंज है, तीन का, और एक नाइट्रोजन तो नेट चेंज कितने का, तीन का। तो इधर एन फैक्टर क्या है वन और इधर एन फैक्टर क्या है थ्री, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूं ध्यान से देखो, मुझे एक बात बताओ, मुझे वॉल्यूम चाहिए ना, तो मैं एच एन ओ थ्री के लिए ऐसे लिख रहा हूं, ध्यान से देखना जरा, M one into V one into N factor one, और यहां वॉल्यूम लीटर में, और दूसरे के लिए मैं मोल के फॉर्म में लिख रहा हूं N two into N factor two, ठीक, क्योंकि यहां वेट दे रखा है तो वेट से मोल निकाल के कनेक्ट कर सकते हैं। बताओ जरा एम वन क्या है, छह, वी वन निकालना है, एन फैक्टर इसका कितना है, एच एन ओ थ्री का तीन, एन टू कैसे निकलेगा, five point six divided by F E का एटॉमिक वेट फिफ्टी सिक्स, सही है, इंटू एन फैक्टर इसका कितना है वन, इस तरीके से, ठीक है। तो आप सॉल्व कर लें जरा, तो वी वन क्या आ गया यहां से, ये आ गया आपका पॉइंट वन और divided by six into three eighteen, मतलब वन अपॉन वन एट्टी आ गया, किसमें, लीटर में। इस तरीके से आपको अप्लाई करना है, ठीक है। ये वाला थोड़ा डिफरेंट टाइप का था, इसमें वॉल्यूम निकालना था आपको, ओके। चलो आगे बढ़ते हैं, एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, एग्जाम में आ चुका है। How much amount of C U S O four dot five H two O weight निकालना है, required for liberation of two point five four gram I two when titrated with K I. तो पहली बात, ये जो रिएक्शन होती है ना, copper sulphate dot five H two O का जब के आई के साथ रिएक्शन होता है ना, के आई के साथ जब रिएक्शन होता है तो ये बनाता है सी you to I to और प्लस आई टू, ठीक है, ये बनता है। बाकी और भी बनता है तो उससे मतलब नहीं है हमें, सिर्फ इतने से काम हो जाएगा। कॉपर यहां प्लस टू में है और यहां किसमें, प्लस वन में, तो टू से वन कितने का चेंज है, वन का, और इधर कितने कॉपर हैं, एक, तो नेट चेंज कितना हो गया, वन का, ठीक। अगर मैं आपसे आई टू के बारे में बोलूं, liberation of two point five four gram I two, तो आई टू क्या है, जीरो, और यहां क्या है, माइनस वन, तो उल्टा सोचो, जीरो से माइनस वन कितने का चेंज है, वन का, और यहां आयोडीन कितने हैं, दो, तो नेट चेंज कितने का, दो का। ये ध्यान रखना आप, मुझे इसका वेट दिया था, इसका वेट निकालना है, तो मैं क्या करने वाला हूं, लॉ ऑफ इक्विवेलेंस में इसके ग्राम इक्विवेलेंट और इसके ग्राम इक्विवेलेंट बराबर करूंगा। लॉ ऑफ इक्विवेलेंस में यही करते थे अपन, तो ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ दिस मतलब N one into N factor one is equal to gram equivalent of this मतलब N two into N factor two. अब मुझे C U S O four का वेट निकालना है, तो डब्ल्यू वन अपॉन इसका टोटल मॉलिकुलर वेट होता है टू फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव, ठीक है, C U S O four dot five H two का टोटल निकालोगे टू फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव आएगा, और एन फैक्टर इसका कितना आ गया, C U S O four का, इसका एन फैक्टर क्या आ गया, वन। इधर आ जाओ, टू पॉइंट फाइव फोर आयोडीन का, आयोडीन आई टू का मॉलिकुलर वेट टू फिफ्टी फोर, और इसका एन फैक्टर कितना है, इसका दो है, आई टू का दो है, ध्यान रखना कि आई का तो एन फैक्टर वन होगा लेकिन आई टू का दो होगा, ध्यान रखना, तो इसका एन फैक्टर दो है, तो डब्ल्यू वन कितना आ गया टू फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव, और ये कितना हो गया भाई साहब, यहां से इसको काट दूं तो नीचे सौ कर दूं मैं, ठीक है, पॉइंट हटा के, और टू फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव का डबल, तो टू फोर्टी नाइन का डबल फोर नाइनटी एट, फोर नाइनटी नाइन आएगा, ठीक है, फोर नाइनटी नाइन आएगा अप्रोक्सीमेटली, और डिवाइड बाय हंड्रेड मतलब four point nine nine gram weight आ गया किसका, C U S O four dot five H two होगा। समझ गए बात को? तो इस तरीके से आपको लॉ ऑफ इक्विवेलेंस के क्वेश्चन करने हैं। अब मैं आपको कुछ और कंबाइंड क्वेश्चन करवा देता हूं redox की प्रैक्टिस छोटे से वीडियो में ही, मतलब छोटे से पार्ट में ही करवा देता हूं मैं। नोट कर लो इसको, फिर आगे बढ़ते हैं, है ना, लिख लो।
चलो आगे बढ़ते हैं, अब कुछ प्रैक्टिस कर लेते हैं और खत्म करते हैं चैप्टर। चलो ध्यान से देख लो जरा, find equivalent weight of N2 in this reaction. ठीक है, जैसे आपको इक्विवेलेंट वेट निकालना है किसका, N2 का, तो equivalent weight of N2 is equal to molecular weight of N2 divided by N factor. बस एन फैक्टर निकाल लो, कैसे निकलेगा, जीरो से माइनस थ्री कितने का चेंज है, तीन का, और कितने नाइट्रोजन लगे हैं, दो, तो नेट चेंज कितने का, छह का। तो N2 का मॉलिक्यूलर वेट कितना है, ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट हो गया। एन टू, एन टू का निकालना है ना, तो ट्वेंटी एट डिवाइडेड बाय, सही है ना, एन फैक्टर कितना है इसका, छह, तो ट्वेंटी एट बाय सिक्स कितना हो गया, फोर्टीन बाय थ्री। इस तरीके से सॉल्व कर सकते हो। मान लो अमोनिया का निकालना होता तो अब अमोनिया का एन फैक्टर क्या होता, माइनस तीन से जीरो, तो तीन का चेंज इंटू एक नाइट्रोजन राइट साइड, तो नेट चेंज तीन का आता, तो सेवनटीन बाई थ्री हो जाता, क्यों, इसका मॉलिक्यूलर वेट सेवनटीन होता है। ठीक है, इस तरीके से उसका भी निकाल सकते हो। आपको इसमें ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग एजेंट निकालना है। सबसे पहले देखो कार्बन जीरो से कहां जा रहा है, प्लस फोर, ऑक्सीडेशन नंबर निकालना तो सीख गए आप। और नाइट्रोजन प्लस फाइव से कहां जा रहा है, प्लस फोर, जीरो से प्लस फोर कितने का चेंज, या एक काम करो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट रिड्यूसिंग एजेंट के लिए चेंज थोड़ी देखते हो आप, तो ये देख लो कि जीरो से प्लस फोर क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ रही है। जिसका ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ता है उसके खुद का क्या होता है, ऑक्सीडेशन, तो सामने वाले का क्या करता है, रिडक्शन। तो ये क्या हो गया, कार्बन, कार्बन हो गया रिड्यूसिंग एजेंट। अच्छा, अगर कार्बन रिड्यूसिंग एजेंट हो गया तो दूसरा वाला ऑटोमेटिकली ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो गया ना, अगर तुम इसको redox रिएक्शन बोल रहे हो तो, सही है ना। अगर एक तुमने पता कर लिया तो दूसरा अपोजिट वाला ही हो जाएगा ना, अगर redox बोल रहे हो तो। ठीक, बाकी चेक कर लो, प्लस फोर से, सॉरी प्लस फाइव से प्लस फोर, ऑक्सीडेशन नंबर कम हो रही है, मतलब ये खुद को क्या कर रहा है, रिड्यूस, मतलब सामने वाले को क्या करेगा, ऑक्सीडाइज, मतलब सही लिखा था। चलो आगे बढ़ो, find oxidation number of nitrogen in H N three, hydrazoic acid इसका नाम है। देखो दो सिमिलर टाइप के मॉलिक्यूल दिखते हैं आपको, एक एच एन थ्री और अगर ये तीन में यहां ले आता तो ये हो जाता एन एच थ्री। ध्यान रखना एच एन थ्री एक एसिड है, नाम है हाइड्राजोइक एसिड, और एच थ्री एन या अमोनिया एन एच थ्री वो बेस होता है, ध्यान रखना। इसके दो स्ट्रक्चर होते हैं, आपको ये स्ट्रक्चर गिवन दिया हुआ है तो इसमें निकालना है। बाकी एक ऐसा स्ट्रक्चर भी होता है एच एन थ्री का, H single N double N double N, यहां माइनस और यहां प्लस, तो इसमें भी आप इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस वाले तरीके से निकाल सकते हो। मैं ये वाले क्वेश्चन में इसका पूछा तो इसका निकाल रहा हूं। चलो ध्यान से देखो जरा, नाइट्रोजन वाले बॉन्ड टूटेंगे नहीं कि नहीं टूटेंगे वो डिपेंड करता है हाइब्रिडाइजेशन पे। इसके पास एक लोन पेयर होगा, इसके पास एक लोन पेयर होगा और इसके पास एक लोन पेयर होगा, लेकिन इसका लोन पेयर रेजोनेंस में लोन पेयर सिंगल डबल, तो ये लोन पेयर पाई बॉन्ड बना रहा होगा, मतलब इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा sp2, और इसमें क्या होगा एक दो सिग्मा और लोन पेयर sp2, और यहां भी sp2। ठीक है, अब डबल बॉन्डेड वाले एटम पे लोन पेयर है तो इसमें रेजोनेंस नहीं होगा, कॉन्जुगेशन होना चाहिए लोन पेयर सिंगल डबल वाला। ठीक है, यूजुअली ऐसा ही होता है। तो अगर ये नाइट्रोजन तीनों सेम हाइब्रिडाइजेशन के हैं तो ये बॉन्ड तो टूटेंगे नहीं ना ये वाले, तो ये जीरो जीरो हो गया, बस ये टूटेगा कहां से, इधर से प्लस वन और इधर क्या आएगा माइनस वन। तो नाइट्रोजन की ऑक्सीडेशन नंबर क्या हो गई, जीरो एंड माइनस वन। ठीक है, हाइड्रोजन की पूछते तो प्लस वन।
ऐसा है, कोई पेरोक्सी लिंकेज है नहीं। चलो आगे बढ़ो। Oxidation number of iron in haemoglobin याद रखने वाला है, आयरन प्लस टू होता है, ध्यान रखना, एफ ई टू प्लस होता है, वैसे याद होगा आप लोगों को। एक क्वेश्चन मैं आपको बैलेंसिंग वाला बता रहा हूं, मैं बैलेंसिंग नहीं सिखा रहा, क्यों? बैलेंसिंग वाला क्वेश्चन सीखने की जरूरत ही नहीं है, ऑप्शन दे रखे होंगे, हिट एंड ट्राई लगा के कर लेंगे ना अपन, इतना तो दिमाग है ही हमें। चलो देखो कैसे करना है आपको, वो देखो आपको कोफिशिएंट बताने हैं M N O four minus, oxalate ion और एच प्लस का, इन ऑप्शन में से। चलो ए ऑप्शन चेक करते हैं। सबसे पहले ए ऑप्शन, अगर मैं यहां पे टू कर दूं, M N O four minus का कोफिशिएंट टू कर दूं, तो पांच किसका लेना है, C two O four two minus का, और सोलह किसका लेना है, एच प्लस का, ठीक है। तो ये ऐसा दिखेगा। अब इसके अकॉर्डिंग उस तरफ वाली पार्टी को बैलेंस कर लो, ये दो है तो यहां दो, यहां पांच इंटू तो दस कार्बन, तो यहां दस कार्बन, यहां सोलह हाइड्रोजन है तो यहां एट कर दूं। अब ये चेक कर लो कि बाकी चीजें बैलेंस है कि नहीं, ऑक्सीजन चार्ज वगैरह सारा। चार इंटू दो आठ ऑक्सीजन, पांच इंटू चार कितना बीस, आठ अट्ठाईस हो गए, यहां कितने बीस और आठ अट्ठाईस हो गया ऑक्सीजन बैलेंस, चार्ज भी बैलेंस होगा। देखो यहां दो नेगेटिव और पांच का डबल माइनस दस नेगेटिव और सोलह पॉजिटिव, सही ना, दो नेगेटिव हो गए और दस नेगेटिव और सोलह पॉजिटिव, मतलब छह पॉजिटिव हो गए, ठीक है। और यहां दो इंटू दो चार पॉजिटिव हो गए, तो पांच का डबल कितना हो गया माइनस दस और माइनस दस और माइनस बारह, सही है ना, पांच का डबल माइनस दस और दो नेगेटिव माइनस बारह और सोलह प्लस, मतलब चार प्लस बचे, हो गया, यहां भी चार प्लस थे। तो इस तरीके से चार्ज भी बैलेंस कर लो, मतलब ए आंसर आपका मैच कर गया तो ए सही है। अगर ए नहीं करता तो बी देख लेते और थोड़ा सा आइडिया आपको लग जाता है, ऑप्शन देख के समझ में आ जाता है कि भाई यहां जितने हाइड्रोजन होंगे इधर उसके डबल होंगे, मतलब इधर जितने रखोगे उसके डबल यहां रखोगे, क्यों, इधर एच है उधर एच टू ओ है, तो ये इसका और इसका रिलेशन डबल का होगा, मतलब यहां आपने आठ रखा तो यहां डबल सोलह एच प्लस रखने पड़ेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हिट एंड ट्रायल लगा के सॉल्व कर लेना। तो ये था चैप्टर अपना Redox Reactions वाला, कंप्लीट हो गया है। अब नया चैप्टर देखते हैं कौन सा स्टार्ट करते हैं। जितना भी चैप्टर मैं आपको पढ़ाते जा रहा हूं अच्छे से इसको रिवाइज करते जाओ, रिवीजन पर्पज से ही अपन सारी चीजें कवर कर रहे हैं। कई बार क्या है कुछ चीजें बहुत डिटेल में भी हैं, जैसे इक्विवेलेंट के कॉन्सेप्ट में चले जाते, टाइट्रेशन में चले जाते तो बहुत लंबे वीडियो हो जाते। अगर आपको वन शॉट वीडियो चाहिए तो इस टाइप से मुझे लगता है आसानी से कवर हो जाएगा, आपका थ्योरी भी रिवाइज हो जाएगी और मैं क्वेश्चन तो साथ साथ आपको करवाते ही जा रहा हूँ, ठीक है। तो पुराने एग्जाम के भी क्वेश्चन मैं डालता हूँ बीच में, तो वो भी कवर हो जाते हैं आपके। तो बढ़िया अच्छे तरीके से पढ़ते रहो, मस्त रहो, स्वस्थ रहो, ठीक है। चलो नोट कर लो इसको।